नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल KaivalyaAcademy पर। देखिए, हमारा ये करेंट अफेयर्स का टेस्ट सीरीज चल रहा है जिसमें हम बात कर रहे हैं फिलहाल अंतर्राष्ट्रीय करेंट अफेयर्स की। और अंतर्राष्ट्रीय करेंट अफेयर्स का भी हमारा एक लेक्चर हो चुका है, टेस्ट सीरीज के माध्यम से ही पूरा डिस्कशन चल रहा है जिसमें अंतर्राष्ट्रीय करेंट अफेयर्स का एक लेक्चर हो चुका है और उसमें हमने बात कर ली है तिरालीस प्रश्नों की। और आज के लेक्चर की शुरुआत जब हम जिस प्रश्न से करेंगे, यानी कि आज के लेक्चर का जो पहला प्रश्न होगा वह अंतर्राष्ट्रीय करेंट अफेयर्स के टेस्ट सीरीज का चौवालीसवां प्रश्न होगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। शुरुआत करने से पहले जो मित्र नए जुड़ रहे हैं वह चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे और साथ ही साथ बेल आइकन के निशान को दबाना मत भूलिएगा और एक बार लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करिएगा अपने अन्य मित्रों के साथ भी, ठीक है। सब्सक्राइब तो बोल दिया था, लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। चलिए, तो पूछा जा रहा है कि जुलाई 2020 में भारत सरकार ने किस देश के साथ आपातकालीन चिकित्सा सेवा इकाई की स्थापना के लिए समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? ए नेपाल, बी मालदीव, सी श्रीलंका या डी बांग्लादेश। चल, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी मालदीव। देखिए, भारत और मालदीव के मध्य जो है 20 जुलाई 2020 को यह समझौता हुआ, जिसके तहत भारत जो है मालदीव के माले में एक आपातकालीन चिकित्सा सेवा इकाई की स्थापना करेगा। यह देखिए, मालदीव के माले में 20 जुलाई 2020 को यह समझौता हुआ भारत और मालदीव के मध्य आपातकालीन चिकित्सा सेवा इकाई की स्थापना हेतु। ठीक, चलिए अगला देखिए। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने नूर वली महसूद को अंतर्राष्ट्रीय आतंकी घोषित किया, वह किस आतंकवादी संगठन का सरगना है? A Tehreek Taliban Pakistan, B al Qaeda, C Lashkar Taiba या डी हिजबुल मुजाहिदीन। चलिए, सही आंसर है इसका option number A Tehreek Taliban Pakistan का आतंकवादी का सरगना है नूर वली महसूद, जिसे हाल ही में जो है संयुक्त राष्ट्र के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय आतंकी घोषित कर दिया गया है। देखिए, 16 जुलाई 2020 को यह घोषणा की गई। कुछ इसके बारे में स्पेशल नहीं जानने के जानने के लिए देखिए, नूर वली महसूद जो है एक पाकिस्तानी नागरिक है और तहरीक तालिबान पाकिस्तान का सरगना है। बस इतना जानिए, इसको 16 जुलाई 2020 को अंतर्राष्ट्रीय आतंकी घोषित कर दिया गया है। ठीक, यह जो है ना <clears throat> पाकिस्तान के अंदर ही आतंकवादी कार्रवाई को कार्रवाइयों को करता है और इसका संबंध आप देखेंगे तो वहाँ पर जब एक स्कूल स्कूल में जो है बम विस्फोट किया गया था पाकिस्तान में, तो वहाँ से भी तहरीक तालिबान के संबंध पाए गए थे। ठीक है, उस बम विस्फोट से भी। फिलहाल चलिए यहाँ बात कर लेते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि मार्च 2020 में जारी पशु संरक्षण सूचकांक 2020 में भारत को किस प्रकार की श्रेणी प्रदान की गई? A A B B C C D D है, बताइए कौन सी श्रेणी में भारत रखा गया? भारत रखा गया option number C, C C श्रेणी में, यानी कि ऑप्शन नंबर सी सही है। सी श्रेणी में भारत को रखा गया पशु संरक्षण सूचकांक में। दरअसल पशु संरक्षण सूचकांक जो है ना, यह जो है मार्च 2020 में अंतर्राष्ट्रीय पशु कल्याण संस्थान के विश्व पशु संरक्षण विभाग द्वारा जारी किया गया। और इसमें जो है चार आ, क्या कहते हैं, इसमें जो है ए से जी तक रैंकिंग प्रदान की गई। ए से जी तक कितने शब्द हो जाएंगे गिनिए, A B C D E F G, यानी कि सात आधारों पर रैंकिंग प्रदान की गई, जिसमें जी जो है वह सबसे रैंक खराब रैंक या ग्रेड रही, वहीं ए सबसे अच्छी रैंक रही। ए पर किसी देश को स्थान नहीं मिला, ठीक है, ए ग्रेड में कोई भी देश नहीं रहा। बी ग्रेड में रहने वाले देशों में Denmark, Switzerland, Sweden, UK, Netherland और ऑस्ट्रिया रहे। वहीं सब सबसे खराब प्रदर्शन करने वाले देशों में अजरबैजान और ईरान जो है यह जी ग्रुप में रहे हैं, जी ग्रेड पाया है इन्होंने। और भारत के साथ, ठीक है, भारत को तो आपको बता दिया गया कि भारत जो है वह सी श्रेणी में शामिल रहा और भारत के साथ अन्य देश रहे Malaysia, Spain, France, Mexico, New Zealand और आदि, ठीक है। सूचकांक में दो, इस सूचकांक के 2020 में सर्वोच्च श्रेणी ए श्रेणी में किसी को भी प्राप्ति या किसी को भी सर्वोच्च ए श्रेणी प्राप्त नहीं हुआ इस सूचकांक में। कौन सा सूचकांक था? पशु संरक्षण सूचकांक, ठीक, किसके द्वारा जारी किया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय पशु कल्याण संस्था है एक, विश्व पशु संरक्षण, इसके द्वारा यह सूचकांक जारी किया जाता है। यहाँ बताइए, मार्च 2020 में जारी वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट या फिर विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2020 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? ए 104, बी 140, सी 144 या डी 130। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट 2020 में जो है या फिर विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2020 में भारत को एक सौ चौवालीसवीं रैंकिंग, एक सौ चौवालीसवां स्थान प्राप्त हुआ। इस वर्ष यह, यह रिपोर्ट देखिए 20 मार्च 2020 को इस वर्ष जारी की गई और इस वर्ष इस रिपोर्ट यानी कि वैश्विक खुशहाली रिपोर्ट को जारी किया जाता है सस्टेनेबल डेवलपमेंट सोल्यूशन नेटवर्क यानी कि एस टी एस एन के द्वारा, ठीक है, जिसमें इस बार कुल एक सौ छप्पन देश शामिल रहे, लेकिन खुशहाली रैंकिंग में शामिल कुल देश रहे मात्र एक सौ तिरपन, ठीक है। भारत का स्थान इस बार यानी कि आठवीं विश्व खुशहाली रिपोर्ट में एक सौ चौवालीसवां रहा, जबकि सातवीं विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2019 में भारत का स्थान था एक सौ चालीसवां, ठीक है। प्रथम चार देशों की अगर बात करें तो प्रथम चार देश रहे फिनलैंड, डेनमार्क, स्विट्जरलैंड और आइसलैंड। और अंतिम चार देशों की बात करें तो अंतिम स्थान पर रहा अफगानिस्तान एक सौ तिरपनवें स्थान पर और दक्षिणी सूडान एक सौ बानवे स्थान पर, वहीं जिम्बाब्वे एक सौ इक्यानवे और रवांडा एक सौ पचासवें स्थान पर। ब्रिक्स देशों में भी भारत की रैंकिंग सबसे खराब रही, यह जानिए बस इतना, एक सौ चौवालीसवें स्थान पर रहा भारत। और भारत के पड़ोसी देशों में भी भारत की रैंकिंग सबसे खराब रही आठवीं विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2020 में, और भारत की रैंकिंग रही 144, ठीक है। जबकि अन्य देशों की अगर बात करें तो ब्रिक्स में ब्राज़ील की रैंकिंग रैंक बत्तीसवीं, रूस की तिहत्तरवीं, चीन की चौरानवे और दक्षिण अफ्रीका की 109 रही। और पड़ोसी देशों की अगर बात करें तो नेपाल जो है वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट में बानवे, बानवेवें स्थान पर था, वहीं पाकिस्तान भी छाछठवें नंबर पर रहा, बांग्लादेश 107 में, श्रीलंका 130 और चीन ऊपर ही देखा हमने ना चौरानवे नंबर पर रहा। ठीक है, चलिए, हालांकि इन सब के बारे में मत याद रखिए, बस पहला याद रखिए किसको मिला, अंतिम याद रखिए किसको मिला। और ब्रिक्स देशों में भारत की स्थिति सबसे अच्छी थी तो नहीं, सबसे खराब रही। पड़ोसी देशों में भारत की स्थिति सबसे अच्छी रही तो नहीं, सबसे खराब रही। विश्व खुशहाली रिपोर्ट या फिर वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट को कौन जारी करता है? यह जारी करता है एस डी एस एन यानी कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट सॉल्यूशन नेटवर्क। कितने देश शामिल रहे? एक सौ छप्पन और खुशहाली रैंकिंग में कुल केवल एक सौ तिरपन देश शामिल रहे। अगला बताइए, हाल ही में कुशमैन एंड वेकफील्ड द्वारा जारी वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक में प्रथम स्थान किस देश को प्राप्त हुआ है? ए चीन, बी अमेरिका, सी भारत या डी वियतनाम। चलिए, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक में पहला स्थान चीन को मिला है, दूसरा स्थान अमेरिका को और तीसरे नंबर पर रहा है भारत। इस रिपोर्ट को जारी तो किसके द्वारा किया जाता है यही बता दिया गया है, कुशमैन एंड वेकफील्ड के द्वारा। यह रिपोर्ट जो है जुलाई 2020 में जारी की गई और इस सूचकांक यानी कि वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक 2020 में कुल 148 देश शामिल रहे और इस सूचकांक का निर्धारण जो है यह चार क्षेत्रों के आधार पर किया जाता है। वे चार क्षेत्र हैं बाउंस बैक एबिलिटी, दूसरा शर्तें, तीसरा लागत और चौथा जोखिम। अगर बात करें कुशमैन एंड वेकफील्ड के बारे में तो यह एक वैश्विक वाणिज्यिक रियल एस्टेट सर्विस फर्म है और इसका मुख्यालय जो है यह शिकागो यूएसए में स्थित है। ठीक है, चलिए अगला देख लेते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि 26 मार्च 2020 को संयुक्त राज्य अमेरिका ने सैन्य संचार के उद्देश्य से एक अत्यंत उन्नत आवृत्ति उपग्रह ए ई एच एफ सिक्स, ठीक है, क्या नाम है ए ई एच एफ सिक्स का? इसका नाम है एडवांस एक्सट्रीमली हाई फ्रिक्वेंसी सिक्स। ठीक है, एडवांस एक्सट्रीमली हाईली फ्रिक्वेंसी सिक्स का प्रक्षेपण किया। यह उपग्रह अमेरिका के किस रक्षा संगठन के लिए बनाया गया है? ए थल सेना, बी वायुसेना, सी नौसेना या डी अंतरिक्ष सेना या अंतरिक्ष बल। चलिए, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी, अंतरिक्ष बल के लिए जो है अमेरिका द्वारा यह उपग्रह बनाया गया है जिसका नाम है ए ई एच एफ सिक्स। ठीक है, और इसका जो है प्रक्षेपण भी हाल ही में कर दिया गया 26 मार्च 2020 को। थोड़ा इसके बारे में जान लेते हैं, इंपॉर्टेंट बन जाता है थोड़ा सा। देखिए, अमेरिका द्वारा इस उपग्रह का प्रक्षेपण 26 मार्च 2020 को अमेरिकी अंतरिक्ष बल के लिए किया गया। देखिए, अमेरिका का अंतरिक्ष बल जो है अमेरिका की छठवीं रक्षा सेवा है। इसके अलावा अन्य पांच कौन-कौन सी हैं? तो अन्य पांच हैं थल सेना, वायुसेना, नौसेना, नौसेना कोर और तटरक्षक बल। ठीक है, देखिए A E H F six उपग्रह का निर्माण जो है अमेरिका के लॉकहीड मार्टिन कंपनी द्वारा किया गया और इसका प्रक्षेपण किया गया अमेरिका के उपग्रह, इसका प्रक्षेपण किया गया Atlas V five five one rocket के द्वारा फ्लोरिडा के केप केनवरल से। ठीक है, फ्लोरिडा में स्थित है केप केनवरल, यह याद रखिएगा आप लोग, कई बार यह प्रश्न मैच कराने के लिए आ जाता है। ठीक, चलिए देखिए अमेरिका के अंतरिक्ष बल के पहले प्रमुख हैं John J Raymond, general John J Raymond. ठीक है, जनरल जॉन जे रेमंड जो है वह अमेरिकी अंतरिक्ष बल के पहले प्रमुख हैं। ठीक है, देखिए डोनाल्ड ट्रंप ने दिसंबर 2019 में अमेरिका, अमेरिकी अंतरिक्ष बल की एक अलग सैन्य अमेरिकी अंतरिक्ष बल को एक अलग सैन्य शाखा के रूप में स्थापित किया था। ठीक है, दिसंबर 2019 में ही इस सैन्य बल की स्थापना हुई है अमेरिका में। ठीक है, नेक्स्ट देख लेते हैं अगला। यहाँ पूछा जा रहा है कि 27 मार्च 2020 को कौन सा देश आधिकारिक रूप से नाटो का तीसवां सदस्य देश बना? ए उत्तरी मैसिडोनिया, बी मोजाम्बिक, सी मोंटेनेग्रो या डी भारत। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए उत्तरी मैसिडोनिया। मैसिडोनिया जो है यह 27 मार्च 2020 को नाटो यानी कि नॉर्थ अटलांटिक ट्रिटी ऑर्गेनाइजेशन में शामिल होने वाला तीसवां सदस्य देश बना। यह अगर बात करें उत्तरी मैसिडोनिया की लोकेशन की तो आप देखेंगे दक्षिणी यूरोप में जो बाल्कन प्रायद्वीप स्थित है उन्हीं में का एक देश है, जो बाल्कन कंट्रीज जिनको कहा जाता है उन्हीं में से एक देश है उत्तरी मैसिडोनिया। मैसिडोनिया के बारे में अगर कुछ चीज़ों के बारे में और जानना है तो देखिए हाल ही में यानी कि 12 जनवरी 2020, 2019 को मैसिडोनिया ने अपना नाम बदल करके उत्तरी मैसिडोनिया गणराज्य कर दिया, रख लिया गया, क्योंकि ऐसा जो है इसके द्वारा ग्रीस के साथ चल रहे विवादों के कारण किया गया। ग्रीस के साथ जो है मैसिडोनिया नाम को लेकर के विवाद था, तो इसी कारण इसने जो है अपना नाम बदल करके उत्तरी मैसिडोनिया गणराज्य कर लिया। ठीक है, नाट किस लिए बदला, क्यों बदला, यह आपके मेंस के डिस्कशन का विषय है। यहाँ पर फिलहाल इतना ही जानिए। ठीक है, नाटो के बारे में अगर बात करें तो नाटो की स्थापना जो है 4 अप्रैल उन्नीस सौ उनचास को बारह, उन्नीस सौ उनचास को बारह संस्थापक सदस्यों द्वारा अमेरिका के वाशिंगटन में की गई थी और यह जो है एक अंतर्राष्ट्रीय, एक अंतर सरकारी सैन्य गठबंधन है। ठीक है, इसमें ज़्यादातर पश्चिमी यूरोप और उत्तरी अफ्री-, अमेरिका के देशों के देश ही शामिल हैं। ठीक है, चलिए अगला देख लेते हैं। एक चीज़ और जान लीजिए, नाटो का मुख्यालय जो है बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में है। ठीक है, कहाँ है? अमेरिका में नहीं, नाटो का मुख्यालय बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में है। ठीक है, चलिए आगे देखिए और अगला प्रश्न देखिए। यहाँ पूछा जा रहा है कि हाल ही में किस अरब देश ने मंगल ग्रह के लिए अपना पहला अंतरिक्ष मिशन लॉन्च किया? ए संयुक्त अरब अमीरात या यूएई ने, बी कतर, सी सऊदी अरब या फिर डी कुवैत।
चलिए, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, संयुक्त अरब अमीरात द्वारा जो है 19 जुलाई 2020 को एक होप नामक उपग्रह भेजा गया, ठीक है। होप जो उपग्रह जो है यह संयुक्त अरब अमीरात या यूएई का ही है। यह यूएई या फिर अरब देशों में पहला ऐसा अंतरिक्ष अभियान है जो कि मंगल की कक्षा, मंगल ग्रह के लिए लॉन्च किया गया है, ठीक है। उपग्रह का नाम होप है। इसको लॉन्च किया गया था तानेगाशिमा अंतरिक्ष केंद्र जापान से सी एच टू ए नामक रॉकेट के जरिए। किसके जरिए? सी एच टू ए नामक रॉकेट के जरिए तानेगाशिमा अंतरिक्ष केंद्र या अंतरिक्ष स्टेशन या स्पेस स्टेशन जापान से इसको लॉन्च किया गया था होप रॉकेट को, ठीक है। देखिए, उपग्रह मंगल की कक्षा पर लगभग फरवरी 2021 में पहुंचेगा। यहाँ पर वही बात बताई गई सेम रिपीट कि संयुक्त अरब अमीरात पहला अरब देश है जिसने मंगल ग्रह के लिए अंतरिक्ष मिशन भेजा है 19 जुलाई 2020 को। पहुंचे ना पहुंचे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। पहुंचे अच्छी बात है, हमसे आपसे क्या है। चलिए, जुलाई 2020 में विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा दक्षिण पूर्व एशिया के किन देशों को रुबेला मुक्त घोषित किया गया? ए श्रीलंका, बी मालदीव, सी ए और बी दोनों, या डी इनमें से कोई नहीं। चलिए, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, श्रीलंका और मालदीव को निर्धारित लक्ष्य की तिथि से काफ़ी पहले ही, देखिए श्रीलंका और मालदीव ने निर्धारित लक्ष्य की तिथि से काफ़ी पहले ही रुबेला और मीजल्स यानी कि खसरे से मुक्ति पा ली है, ठीक है। देखिए निर्धारित लक्ष्य क्या था, तो विश्व स्वास्थ्य संगठन ने जो है मीजल्स और रुबेला के लिए जो है निर्धारित किया था कि 2023 तक जो है इनसे मुक्ति पा ली जाएगी दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र को, दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र के द्वारा। लेकिन मालदीव और श्रीलंका ने बहुत पहले ही यानी कि 2009 में, देखिए 2009 से लेकर के 2009 में जो है मालदीव में अंतिम सूचित मीजल्स का संक्रमण देखा गया था और अंतिम सूचित रूबेल्स का मामला मालदीव में देखा गया 2015 में। वहीं अंतिम सूची मीजल्स या खसरे का मामला जो है श्रीलंका में 2016 में देखा गया था। वहीं अंतिम सूचित रुबेला का मामला जो है श्रीलंका में मार्च 2017 में देखा गया था। जबकि विश्व स्वास्थ्य संगठन ने जो है दक्षिण पूर्व एशिया क्षेत्र द्वारा रुबेला एवं मीजल्स के उन्मूलन के लिए जो है निर्धारित तिथि किया है वर्ष 2023, ठीक है। लेकिन इन दोनों देशों ने इसके पहले ही यह लक्ष्य हासिल कर लिया, बहुत अच्छी बात है। चलिए अगला देख लीजिए, यहाँ पूछा जा रहा है कि जून 2020 में किस देश ने अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के विरुद्ध गिरफ्तारी वारंट जारी किया? ए ईरान, बी चीन, सी सऊदी अरब या डी उत्तर कोरिया।
चलिए, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, ईरान के द्वारा जो है अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप के विरुद्ध जो है एक गिरफ्तारी वारंट जारी किया गया और ईरान ने इसके हेतु यानी इस उद्देश्य के लिए जो है इंटरपोल से मदद भी मांगी थी। और कारण क्या या आरोप क्या लगाए थे, जो जो बगदाद में जो है एक ड्रोन हमले में ईरानी, ईरानी जनरल मारे, मारे गए थे, जनरल कासिम सुलेमानी, इनकी हत्या के अपराध में। ठीक है, चलिए अगला देख लीजिए। राष्ट्रीय पांडुलिपि मिशन एन एम एम के त-, एन एम एम के तहत मंगोलियाई कंजूर के सभी 108 अंकों का प्रकाशन कब तक किया जाएगा? तो मंगोलियाई कंजर पहले जान लीजिए है क्या मंगोलियाई कंजूर, ठीक है, कंजर नहीं है, मंगोलियाई कंजूर है। ठीक है, तो मंगोलियाई कंजर है क्या? तो ये देखिए, यह एक बुद्ध धर्म से संबंधित एक पांडुलिपिया या फिर एक पाठ है। ठीक है, और यह जो है मंगोलिया के, मंगोलिया का एक ऐतिहासिक ग्रंथ भी है, ऐतिहासिक स्रोत भी हो जाएगा मंगोलिया देश के लिए। इसी कारण जो है इसके 108 अंकों के प्रकाशन का निर्धारित किया गया है राष्ट्रीय पांडुलिपि मिशन के तहत। ठीक है, और बताइए फिर यहाँ पर प्रश्न पूछा जा रहा है कि इसका प्रकाशन कब तक किया जाएगा। बुद्ध धर्म से संबंधित है, यह मेन इंपॉर्टेंट है, आप ध्यान रखिएगा, बुद्ध धर्म से संबंधित है मंगोलियाई कंजूर। ठीक, बताइए इसके 108 अंकों का प्रकाशन कब तक किए जाने की संभावना है एन एम एम के तहत? ए, ए जनवरी 2022, बी फरवरी 2022, सी मार्च 2022 या डी अप्रैल 2022। सब 2022 है। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी मार्च 2022 तक इसके 108 अंकों का प्रकाशन कर दिया जाएगा राष्ट्रीय पांडुलिपि मिशन के तहत। राष्ट्रीय पांडुलिपि मिशन की शुरुआत कब की गई थी? तो भैया राष्ट्रीय पांडुलिपि मिशन की शुरुआत की गई थी फरवरी 2003 में। ठीक है, और इसका शुभारंभ किया गया है केंद्रीय पर्यटन एवं संस्कृति मंत्रालय के तहत। और इसका उद्देश्य क्या है एनएमएम या फिर राष्ट्रीय पांडुलिपि मिशन का? तो पांडुलिपियों में संरक्षित ज्ञान का दस्तावेजीकरण करना, उनका संरक्षण करना और उनका प्रसार करना। देखिए हाल ही में ना 4 जुलाई 2020 को गुरु पूर्णिमा या फिर धर्म चक्र दिवस के अवसर पर भारत के जो संस्कृत राज्य मंत्री स्वतंत्र प्रभार हैं, स्वतंत्र प्रभार हैं प्रहलाद सिंह पटेल जी, इन्होंने मंगोलिया के भारत में राजदूत गोनचिंग गानबोल्ड को जो है मंगोलियाई कंजूर के 5 अंकों का पहला सेट भी सौंप दिया है। ठीक है, याद रखिएगा इसको। चलिए अगले प्रश्न पर चलें। भाई यहाँ देखिए, इसके बारे में जानने की जरूरत नहीं। केंद्रीय पर्यटन एवं संस्कृत मंत्रालय का पूरा का पूरा यह जो है प्रोजेक्ट ही है नेशनल पांडुलिपि मिशन, तो फिर परियोजना का प्रारंभ भी केंद्रीय संस्कृत मंत्रालय के द्वारा ही तो किया जाएगा, है कि नहीं? यहाँ पर तो कंफ्यूज नहीं होंगे ना आप लोग। चलिए यहाँ बताइए, जुलाई 2020 में मेडलिन स्वीगल किस देश की नौसेना में सामरिक विमान पायलट बनने वाली प्रथम ज्ञात अश्वेत महिला है? ए संयुक्त राज्य America, B Canada, C United Kingdom या फिर डी जर्मनी।
बस इनका नाम ध्यान रखिए, कहाँ पर यह जो है पायलट बनी यह ध्यान रखिए, श्वेत हैं श्वेत हैं यह जानते रहिए बस, और महिला भी, ठीक है। तो देखिए मेडलिन स्वीगल जो है यह, मेडलिन स्वीगल जो है यह अमेरिका यानी कि यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका या संयुक्त राज्य अमेरिका की पहली ज्ञात अश्वेत नौसेना में, पहली ज्ञात अश्वेत महिला बन गई है नौसेना में सामरिक विमान पायलट बनने वाली, ठीक है। कब बनी, क्यों बनी, किस लिए बनी, इनसे आपको कोई भी मतलब नहीं होना चाहिए, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखें। देखिए एक और चीज़ जान लीजिए, ये ऐसे ये पूछा कहीं नहीं जाएगा, ठीक है। 1974 में रोज मैरी मेरिनर जो है यह सामरिक लड़ाकू जेट उड़ाने वाली पहली महिला थी, ठीक है। अश्वेत नहीं श्वेत रही होंगी शायद, इसलिए कोई अश्वेत और श्वेत का जिक्र नहीं है, ठीक है। पहली महिला जो थी 1974 में इनके द्वारा जो है, पहली महिला जो थी रोज मैरी मैरिनर, यह जो है सामरिक लड़ाकू जेट उड़ाने वाली महिला बनी थी वर्ष 1974 में, ठीक है। चलिए यहाँ बताइए, जुलाई 2020 में किस देश में स्थित हागिया सोफिया संग्रहालय को मस्जिद के रूप में परिवर्तित कर दिया गया? ए तुर्की, बी मिस्र, सी ओमान या डी। कौन सा ऑप्शन दे दूं? जॉर्डन सही वाला दे दूं क्या? बताइए सही कौन सा है। चलिए ये सही वाला नहीं था, डी वाला सही ऑप्शन है ऑप्शन नंबर ए, तुर्की का हागिया, तुर्की स्थित हागिया सोफिया संग्रहालय को मस्जिद के रूप में परिवर्तित कर दिया जाएगा वहाँ के उच्चतम न्यायालय, वहाँ के प्रशासनिक न्यायालय के आदेश के द्वारा। प्रशासनिक न्यायालय कोई ऐसा टिपिकल टर्म नहीं है, जैसे अपने यहाँ सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रिब्यूनल है ना, कैट, वैसे ही वहाँ का एक प्रशासनिक न्यायालय है जिसके द्वारा यह आदेश दे दिया गया और वहाँ के राष्ट्रपति ने इस आदेश को लागू करने का भी आदेश पारित कर दिया, ठीक है। देखिए इसके, इसको तुर्की भाषा में आया सोफिया, आया सोफिया भी कहते हैं, हागी, हागिया सोफिया को तुर्की भाषा में आया सोफिया भी कहते हैं, ठीक। देखिए तुर्की के शीर्ष प्रशासनिक न्यायालय का निर्णय क्या आया था? तो पहला, हागिया सोफिया के संग्रहालय का दर्जा निरस्त किया जाए। दूसरा, वर्ष 1934 में हागिया सोफिया संग्रहालय, वर्ष 1934 में हागिया सोफिया को संग्रहालय के रूप में परिवर्तित करने के तत्कालीन मंत्रिमंडल का निर्णय निरस्त, ठीक, यह निर्णय दिया गया था तुर्की के प्रशासनिक न्यायालय द्वारा 10 जुलाई 2020 को, ठीक है। देखिए अब थोड़ा सा हागिया सोफिया के बारे में थोड़ा सा आप जो है इतिहास जानिए इसका। तो देखिए इस मस्जिद का निर्माण जो है पहली बार किया गया था, मस्जिद नहीं पहले यह हुआ करती थी चर्च, जिसका नाम था church of the holy wisdom या फिर church of the divine wisdom, जिसकी स्थापना जो है छठवीं शताब्दी ईस्वी में, यानी कि पाँच सौ छठवीं शताब्दी ईस्वी में यूनानी शासक जस्टिनियन प्रथम के द्वारा की गई थी 532 से 523, 532 से 533 ईस्वी के मध्य में, ठीक है। छठवीं शताब्दी में पाँच सौ तै-, पाँच सौ बत्तीस से 533 ईस्वी के मध्य यूनानी शासक जस्टिनियन प्रथम के द्वारा church of the holy wisdom या church of the divine wisdom के नाम से हागिया सोफिया की स्थापना की गई थी। लेकिन बाद में जो है कास्टेंटिनोपोल यानी कि जो वर्तमान में तो इस्तानबुल है ना, इसको पूर्व में जो है कास्टेन कास्टेंटिनोपोल बोला जाता था। तो कास्टेनी कास्टेंटिनोपोल का कास्टेंटिनोपोल पर जो है मेहमद द्वितीय का जो है अधिकार हो जाता है चौदह सौ तिरपन ईस्वी में, ठीक है। और फिर इनके द्वारा जो है इसको मस्जिद में परिवर्तित कर दिया जाता है, ठीक। देखिए बाद में जो है उन्नीस सौ उन्नीस सौ पैंतीस में तुर्की के जो तत्कालीन राष्ट्रपति थे मुस्तफ़ा कमाल पाशा, इनके द्वारा जो है मस्जिद को संग्रहालय में परिवर्तित करने का एक मंत्रिमंडलीय आदेश पारित कर दिया जाता है ताकि जो विवाद चल रहा है वह विवाद ना हो, ठीक है। लेकिन वर्तमान में जो तुर्की के राष्ट्रपति हैं रेचेप तैयब अर्दोगन जी, इन्होंने भी घोषणा कर दी है कि हागिया सोफिया का मस्जिद में परिवर्तन कर दिया जाएगा संग्रहालय के बजाय। थोड़ा इंपॉर्टेंट फैक्ट है तो जानते रहिएगा आप लोग, ठीक। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि अप्रैल 2020 में यूनेस्को की विश्व धरोहर समिति के चौवालीसवें सत्र को स्थगित कर दिया गया। इस सत्र की बैठक किस देश में प्रस्तावित थी? A Japan, B Bharat, C चीन या डी दक्षिण कोरिया। चलिए देखिए 30 जून से लेकर के ना, 30 जून से नहीं 29 जून से लेकर के 9 जुलाई 2020 के मध्य जो है चीन के फूजो फुजियान प्रांत में, ठीक है, चीन के फूजो फुजियान प्रांत में जो है यूनेस्को के विश्व धरोहर समिति का चौवालीसवां सत्र होने वाला था, जिसको कि कोविड नाइन्टीन के कारण स्थगित कर दिया गया। अगर बात करें यूनेस्को के तिरालीसवें सत्र का, तो इसकी, इसका आयोजन जो है अजरबैजान की राजधानी बाकू में किया गया था और यूनेस्को की स्थापना 16 नवंबर 1945 को की गई थी। इसका मुख्यालय पेरिस फ्रांस में है। यूनेस्को का पूरा नाम तो आप सभी को पता ही है, राष्ट्रीय शैक्षिक वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन भाई, ठीक है, इतना मत परेशान हुआ करिए। चलिए यहाँ बताइए, यहाँ पूछा जा रहा है कि अप्रैल 2020 में किस देश ने ईरान समर्थित आतंकवादी संगठन हिजबुल्लाह पर पूर्णतः प्रतिबंध लगाते हुए उसे एक आतंकवादी संगठन घोषित किया? A France, B Germany, C Britain या फिर डी ऑस्ट्रेलिया। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, जर्मनी द्वारा जो है ईरान समर्थित आतंकवादी संगठन हिजबुल्लाह पर हिजबुल्लाह पर पूर्णतः प्रतिबंध लगाते हुए एक, उसे एक आतंकवादी संगठन घोषित कर दिया गया अप्रैल 2020 में, ठीक है। देखिए <clears throat> हिजबुल्लाह जो है ना, यह लेबनान का एक उग्रवादी राजनीतिक शिया मुस्लिम समूह है। कैसा मुस्लिम समूह है? शिया, सुन्नी नहीं, शिया मुस्लिम समूह है। ईरान समर्थित यानी ईरान कैसा कंट्री है? ईरान भी शिया बहुल कंट्री है, ठीक है। तो इन चीज़ों को आप लोग याद रखिएगा। चलिए यहाँ बताइए, अप्रैल 2020 में किस देश के कृषि मंत्री की अध्यक्षता में जी ट्वेंटी देशों के कृषि मंत्रियों की बैठक वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से संपन्न हुई? A Bharat, B Saudi Arab, C America या डी कनाडा। देखिए जी ट्वेंटी से संबंधित जितने भी प्रश्न आएंगे ना फिलहाल के सम्मेलनों के या 2020 के सम्मेलनों के, आप आंख बंद करके सऊदी अरब के साथ चले जाइएगा, ठीक है।
चलिए फिलहाल इसका यहाँ सही आंसर है ऑप्शन नंबर, आंख बंद करके लगाऊं, सऊदी अरब। वैसे मैं खोला हुआ था। चलिए तो देखिए <clears throat> इसकी अध्यक्षता जो की गई थी ना सऊदी अरब के कृषि मंत्री अब्दुल रहमान अल फदही के अल फदली के द्वारा की गई थी और भारत का प्रतिनिधित्व इसमें किया था भारत के केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्री और ग्रामीण विकास तथा पंचायती राज मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने। ठीक है, अध्यक्षता किसने की थी? सऊदी अरब के पर्यावरण जल एवं कृषि मंत्री अब्दुल रहमान अल फदली ने। कब हुआ था? तो 21 अप्रैल 2020 को हुआ था यह बैठक। ठीक, कौन सा बैठक? जी ट्वेंटी देशों के कृषि मंत्रियों की। ठीक, चलिए यहाँ बताइए, अप्रैल 2020 में कोयला मंत्रालय के अंतर्गत आने वाले किस नवरत्न सार्वजनिक उद्यम यानी कि नवरत्न पीएसयू ने पहली बार कोयले का उत्पादन शुरू किया? A NLC India limited, B Coal India limited, C तेल और प्राकृतिक गैस निगम लिमिटेड या D Indian Oil Corporation limited. चलिए सही आंसर है इसका option number A NLC India limited, जो कि कोल इंडिया कोल मंत्रालय के अंतर्गत आने वाला एक नवरत्न या पी, नवरत्न पीएसयू है। इसके द्वारा जो है पहली बार उड़ीसा के तालीबारी खानों से जो है कोयले का उत्खनन या फिर कोयले का उत्पादन शुरू किया गया। ठीक है, 26 अप्रैल 2020 से। ठीक है, कहाँ से? उड़ीसा के तालीबारा की खानों से। वर्तमान में जो है एनएलसी के सीएमडी हैं यानी कि अध्यक्ष सह प्रबंध निदेशक हैं, वे हैं राकेश कुमार जी। ठीक, चलिए अगले पर चलते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक यानी कि आरबीआई के किस पूर्व गवर्नर को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ के बाहरी सलाहकार समूह का सदस्य बनाया गया है? A Urjit Patel, B Raghuram Rajan, C D Subba Rao या फिर डी विमल जलान। चल सही आंसर है इसका option number B Raghuram Rajan को जो है आईएमएफ के बाहरी सलाहकार समूह का सदस्य बनाया गया है। सद, उद्देश्य क्या है आईएमएफ के बाहरी सलाहकार समूह का? तो देखो भैया, आईएमएफ के बाहरी सलाहकार समूह के गठन का उद्देश्य जो है वह है कि कोरोना महामारी के कारण जो उत्पन्न संक, जो संकट उत्पन्न हुआ है उसको लेकर उठाए जाने वाले कदमों समेत विश्व भर में हो रहे बदलाव तथा नीतिगत मुद्दों पर अपनी राय आईएमएफ के प्रमुख को देने के लिए। ठीक, जो बाहरी सलाहकार समूह का गठन है वह सिर्फ और सिर्फ इसी उद्देश्य के लिए किया गया है, क्योंकि इसी उद्देश्य के लिए किया गया है क्योंकि वे यह समूह जो है वह आईएमएफ के प्रमुख को अपनी सलाह दे सके कि कैसा संकट जो वर्तमान महामारी के कारण जो संकट उत्पन्न हो रहा है उस पर क्या कदम उठाए जाएं और साथ ही साथ विश्व भर में कैसे बदलाव हो रहे हैं और उनको लेकर के नीतिगत मुद्दे कैसे बनाए जाएं। ठीक है, चले अगले प्रश्न पर। चलिए अगले प्रश्न पर चलते। देखिए वर्तमान में जो है ना रघुराम राजन वह शिकागो विश्वविद्यालय में प्रोफेसर के रूप में कार्यरत हैं। जे एन यू में क्यों नहीं पढ़ा रहे हैं, दिल्ली में क्यों नहीं पढ़ा रहे, मुझे नहीं समझ में आता। चलिए अगला देखिए, किसी भी विश्वविद्यालय में पढ़ा सकते थे भारत के भी।
खैर उनकी इच्छा है अपनी। यहाँ बताइए, अप्रैल 2020 में किस भारतीय को जापान के प्रतिष्ठित 25वां निक्केई एशिया पुरस्कार 2020 प्रदान किए जाने की घोषणा की गई? A doctor T Pradeep, B Bindeshwari Pathak, C professor Shobhana Narasimhan या डी इनमें से कोई नहीं। चलिए सही आंसर है इसका option number A doctor T Pradeep, यानी कि इनका पूरा नाम क्या है डॉक्टर टी प्रदीप का? आइए नीचे से देख लीजिए, ऐसे मैं बताऊंगा तो आप नहीं समझेंगे। एक सेकंड इन्हें हटा दूं। चलिए देखिए, पच्चीसवें निक्केई, जापान के पच्चीसवें निक्केई एशिया पुरस्कारों की घोषणा की गई 30 अप्रैल 2020 को, जिसमें विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में भारत के डॉक्टर टी प्रदीप को चुना गया है इस अवार्ड के लिए। ठीक है, देखिए यह जो है जापान का एक प्रतिष्ठित पुरस्कार है जो कि प्रत्येक वर्ष तीन श्रेणियों में प्रदान किया जाता है। कितनी? तीन श्रेणियों में प्रदान किया जाता है। कौन कौन सी तीन श्रेणियां हैं? विज्ञान और प्रौद्योगिकी, संस्कृति और समुदाय और आर्थिक और व्यावसायिक नवाचार। ठीक है, तो देखिए तीन लोगों के नाम जान लीजिए। निक्केई, पच्चीसवां निक्केई पुरस्कार जो है यह मिला विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में डॉक्टर थलिप्पल प्रदीप या फिर टी प्रदीप जो कि भारत के हैं। संस्कृति और समुदाय के क्षेत्र में नेपाल के राम प्रसाद कदेल को पच्चीसवां निक्केई पुरस्कार मिला, निक्केई एशिया पुरस्कार मिला। और आर्थिक और व्यावसायिक नवाचार के क्षेत्र में मलेशिया के ही दो व्यक्तियों एंथनी टैन और टैन होई लिंग को यह पुरस्कार मिला। ठीक है, चलिए देखिए निक्केई एशिया पुरस्कार उन व्यक्तियों को दिया जाता है जिन्होंने एशिया के बेहतर भविष्य के निर्माण कार्यों में योगदान दिया हो। और विज्ञान और प्रौद्योगिकी के क्षेत्र में डॉक्टर थलिप्पल प्रदीप का क्या योगदान रहा, तो इन्होंने जो है नैनो प्रौद्योगिकी या फिर नैनो टेक्नोलॉजी के नैनो टेक्नोलॉजी पर आधारित एक वाटर प्यूरीफायर बनाया था। ठीक है, देखिए निक्केई एशिया पुरस्कार प्राप्त करने वाले अगर अन्य भारतीयों के बारे में बात करें तो पूर्व प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह जी को वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे में निक्केई एशिया पुरस्कार मिला था। इन्फोसिस के संस्थापक नारायण मूर्ति को 2001 में निक्केई एशिया पुरस्कार मिला। प्रोफेसर सी एन राव को वर्ष 2008 में निक्केई एशिया पुरस्कार मिला। डॉक्टर देवी प्रसाद शेट्टी को वर्ष 2014 का निक्केई एशिया पुरस्कार मिला। वहीं सबसे अंत में नंदन नीलेकणी को 2017 में और फिलहाल 2020 में डॉक्टर टी प्रदीप को, कौन से प्रदीप को? डॉक्टर थलप्पिल प्रदीप को निक्केई एशिया पुरस्कार मिला है। ठीक है, यहाँ बताइए, यहाँ पूछा जा रहा है कि 4 मई 2020 को हुए नैम संपर्क समूह यानी कॉन्टैक्ट ग्रुप के ऑनलाइन शिखर सम्मेलन का मुख्य विषय या थीम क्या था? A united against COVID nineteen, B N A M COVID nineteen, C special COVID nineteen against, D इनमें से कोई नहीं। बताइए नैम के संपर्क समूह के जो हाल ही में जो है वेबिनार आयोजित हुई थी, उसकी थीम क्या रही थी? इसमें ना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने भाग लिया था, नरेंद्र मोदी जी ने भी भाग लिया था, ठीक, ये ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट फैक्ट है। चलिए फिलहाल इसकी थीम रही थी यूनाइटेड अगेंस्ट कोविड नाइन्टीन, ठीक है। देखिए इसका आयोजन जो है 4 मई 2020 को किया गया था, कहाँ पर या किसकी अध्यक्षता में? तो यह आयोजन किया गया था अजरबैजान की मेज़बानी में या फिर अजरबैजान की अध्यक्षता में 4 मई 2020 को। नैम है क्या? तो नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट भाई, ठीक है। देखिए और अध्यक्षता किसके द्वारा, मेज़बानी तो अजरबैजान ने की थी और अजरबैजान के जो राज राष्ट्रपति हैं और वही जो है वर्तमान में अध्यक्ष भी हैं इसके नैम के, ठीक है, उनका नाम है इल्हाम अलीयेव, ठीक है। इल्हाम अलीयेव जो है नैम के वर्तमान अध्यक्ष और अजरबैजान गणराज्य के राष्ट्रपति हैं। ऐसा नहीं कि जो अध्यक्ष होगा वही अजरबैजान का राष्ट्रपति हो जाएगा, ठीक है, ऐसा नहीं है। जो इल्हाम अलीयेव जो है अजरबैजान को इस बार जो है इसकी मेज़बानी और अध्यक्षता करनी थी और वहाँ के राष्ट्रपति जो है इसकी अध्यक्षता और मेज़बानी कर रहे हैं, जिनका नाम है इल्हाम अलीयेव, ठीक है। यह 4 मई 2020 को नैम के द्वारा एक वेबिनार का आयोजन किया जाता है जिसका नाम रखा गया नैम कॉन्टैक्ट ग्रुप या फिर नैम संपर्क समूह, ठीक, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी शामिल हुए थे और इसकी थीम थी यूनाइटेड अगेंस्ट कोविड नाइन्टीन, ठीक है। उद्देश्य वही कोविड नाइन्टीन वैश्विक महामारी के खिलाफ लड़ाई में अंतर्राष्ट्रीय एकजुटता को बढ़ावा देना और इससे निपटने हेतु विभिन्न देशों और अंतर्राष्ट्रीय संगठनों के प्रयासों को गति देना। नरेंद्र मोदी जी इस कार्यक्रम में शामिल हुए थे, ठीक है। चलिए अगला देखिए, यहाँ पूछा जा रहा है कि मार्च 2020 में सिप्री द्वारा जारी अंतर्राष्ट्रीय शस्त्र हस्तांतरण प्रवृत्तियाँ 2019 रिपोर्ट के अनुसार विश्व में हथियार आयातकों में भारत का स्थान है। ए पहला, बी दूसरा, सी तीसरा या डी चौथा। चलिए देखिए, सिप्री यानी कि स्टॉकहोम अंतर्राष्ट्रीय शांति अनुसंधान संस्थान ने जो है वर्ष 2019 के लिए अंतर्राष्ट्रीय शस्त्र हस्तांतरण प्रवृत्ति प्रवृत्तियाँ रिपोर्ट को जो है 9 मार्च 2020 को जारी किया था। यहाँ देख लीजिए, जिसमें भारत जो है दूसरे स्थान पर रहा था, ठीक है। 9 मार्च 2020 को स्टॉकहोम अंतर्राष्ट्रीय शांति अनुसंधान संस्थान यानी कि सिप्री द्वारा यह रिपोर्ट जारी की गई थी। और इस रिपोर्ट के अगर कुछ प्रमुख बारों के बा, बातों के बारे में अगर हम लोग बात करें तो देखिए वे बातें कौन-कौन सी होंगी हमारे बीच, तो वे बातें होंगी कि वर्ष 2015 से 19 के मध्य जो शीर्ष पाँच हथियार निर्यातक देश थे वे थे, पहला स्थान पर था निर्यातकों में 15 से 19 के बीच में, वर्ष 2015 से 19 के बीच में निर्यातक देशों में पहले स्थान पर संयुक्त राज्य अमेरिका या यूएसए था, दूसरे स्थान पर रूस था, तीसरे पर फ्रांस, चौथे पर जर्मनी, यहाँ चौथा मत देखिए भाई, देश देखिए ना, चौथे पर जर्मनी और पांचवें पर चीन था शीर्ष विश्व के शीर्ष निर्यातकों में। ठीक है, चीन जो है वो विश्व के शीर्ष आयातकों में भी पांचवें स्थान पर ही रहा, शीर्ष निर्यातक और शीर्ष आयातक चीन रहा पांचवें स्थान पर। ठीक है, सिप्री की रिपोर्ट के अनुसार। वहीं अगर बात करें 2015 से 19 के मध्य शीर्ष पांच हथियार आयातक देशों के बारे में, तो सबसे पहला स्थान रहा सऊदी अरब का, दूसरा स्थान रहा भारत का, तीसरे नंबर पर मिस्र और चौथे पर ऑस्ट्रेलिया रहा, सबसे अंत में पांचवें पर चीन रहा। ठीक है, और अगर बात करें कि 2015 से 19 की अवधि में भारत ने सर्वाधिक हथियार आयात किन किन देशों से किए, तो वह किया गया भारत ने सर्वाधिक आयात किया रूस से 2015 से 19 की अवधि में। दूसरे स्थान पर आयात किया गया भारत द्वारा संयुक्त राज्य अमेरिका या फिर यूएसए के द्वारा, और तीसरे नंबर पर भारत ने सर्वाधिक हथियारों का निर्यात किया इसराइल से। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि हाल ही में किस देश ने प्रशांत महासागर में पूर्वी चीन सागर स्थित सेनकाकू, देखिए यहाँ पर है ना आप करिएगा क्या, जो सेनकाकू द्वीप है ना इसकी लोकेशन जरूर देखिएगा। जैसे यह चीन है, यहाँ पर ताइवान है, इधर जापान है, यहाँ बीच में एक छोटा सा आइलैंड है सेनकाकू द्वीप। ठीक है, इसकी लोकेशन जरूर देख लीजिएगा आप लोग। ठीक, चलिए तो बताइए हाल ही में किस देश ने प्रशांत महासागर में पूर्वी चीन सागर स्थित सेनकाकू द्वीप समूह के टोनासीरा द्वीप का नाम बदल करके टोनीसीरो, आगे देखते हैं ना प्रश्न काहे परेशान हो रहे हैं, टोनीसीरो सेनकाकू रखने का निर्णय, सेनकाकू रखने की घोषणा की है। ठीक है, टोनासीरो द्वीप का नाम बदल करके टोनी सीरो सेनकाकू बस करना है। ठीक है, टोनो से टोनी करना है और सेनकाकू तो है ही वो। ठीक है, सेनकाकू द्वीप समूह में तो वह स्थल है ही। बताइए किस देश के द्वारा ऐसा किया गया है? ए जापान, बी चीन, सी सिंगापुर या फिर डी ताइवान। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए जापान द्वारा। देखिए वर्तमान में जापान का नियंत्रण भी इस द्वीप पर है, सेनकाकू क्या कहते हैं, टोनी सीरो, टोनी सीरा सेनकाकू द्वीप पर। देखिए 22 जून 2020 को ऐसा निर्णय जापान के द्वारा लिया गया क्योंकि चीन और ताइवान के द्वारा सेनकाकू द्वीप समूह पर अधिकार का लगातार से दाव, लगातार दावा किया जा रहा है और इसी कारण जापान ने नाम बदल दिया। विवाद है यह द्वीप चीन, ताइवान और जापान के मध्य। ठीक है, कहाँ पर अवस्थिति है तो देखिए यह द्वीप समूह जो है सेनकाकू द्वीप समूह जो है पूर्वी चीन सागर में जापान, चीन और ताइवान के मध्य अवस्थित है। ठीक है, एक अन्य नाम है देखिए इसको चीन तथा जाइवान, ताइवान द्वारा जो है ना इस द्वीप को जो है डियो यूसु के नाम से जाना जाता है। ठीक है, चीन तथा ताइवान में सेनकाकू द्वीप समूह को डियो यूस द्वीप के नाम से जाना जाता है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
यहाँ पूछा जा रहा है कि फरवरी 2020 में कहाँ पर संयुक्त राज्य अमेरिका एवं तालिबान के मध्य ऐतिहासिक समझौते पर हस्ताक्षर किए गए? A Doha, B Dubai, C Islamabad या डी ढाका। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए दोहा। अब जो है ट्रंप जी जो है वह इस्लामाबाद और ढाका तो आएंगे नहीं समझौता करने के लिए, ठीक है। तो देखिए यह समझौता जो है अमेरिका और तालिबान के मध्य 29 फरवरी 2020 को दोहा कतर में हुआ था और इस समझौते का नाम था अफगानिस्तान में शांति लाने हेतु समझौता, ठीक है। देखिए इस समझौते के चार भाग रहे हैं, उनको जान लीजिए आप अच्छे से। पहला, संयुक्त राज्य अमेरिका एवं उसके सहयोगियों की सुरक्षा के विरुद्ध अफगानिस्तान के ज़मीन का सामूहिक या व्यक्तिगत उपयोग पर रोक। दूसरा, अफगानिस्तान से सभी विदेशी सैन्य बलों की वापसी। तीसरा, 10 मार्च 2020 से तालिबान द्वारा अंतर अफगान वार्ता की शुरुआत। और सबसे अंत में स्थायी और व्यापक युद्ध विराम, ठीक है। ये चार भाग रहे इस समझौते के जो अमेरिका और तालिबान के मध्य दोहा कतर में 29 फरवरी 2020 को हुए थे। यहाँ बताइए 1 अगस्त 2020 को किस देश ने अरब जगत के पहले परमाणु शक्ति संयंत्र बाराकाह की शुरुआत की है? ए सऊदी अरब, बी संयुक्त अरब अमीरात, सी कुवैत या डी इराक। चलिए देखिए अरब जगत का पहला परमाणु शक्ति संयंत्र बाराकाह की शुरुआत की गई 1 अगस्त 2020 को यूएई के द्वारा, ठीक है, संयुक्त अरब अमीरात के द्वारा। बाराकाह का मतलब होता है आशीर्वाद, ब्लेसिंग्स, ठीक है। यहाँ दिया हुआ है, मैं अपने से नहीं, मैं उर्दू का विशेषज्ञ नहीं हूँ, ठीक है। बाराकाह का उर्दू कह रहा हूँ, अरबी का विशेषज्ञ नहीं हूँ। बाराकाह का अर्थ होता है अरबी भाषा में आशीर्वाद या ब्लेसिंग्स, ठीक है। देखिए इस संयंत्र का संचालन जो है वह, वह अमीरात नाम की ऊर्जा निगम के द्वारा किया जाएगा। इस चीज़ की कुल लागत 24.4 बिलियन डॉलर की होगी और इसका निर्माण जो है कोरिया इलेक्ट्रिक पावर निगम पावर कॉरपोरेशन के द्वारा किया जा रहा है, ठीक है। यह बाराकाह शहर जो है, बाराकाह संयंत्र जो है यह अबू धाबी के औद्योगिक शहर से अल अबू धाबी के अल रुबास से लगभग तिरपन किलोमीटर दूर स्थित है, ठीक है। और अबू धाबी के जो औद्योगिक, अबू धाबी का जो औद्योगिक शहर है अल रुबाइस, इससे तिरपन किलोमीटर दूर अरब जगत का पहला परमाणु संयंत्र बाराकाह स्थापित किया जा रहा है, ठीक है। चलिए शुरू करें अगले प्रश्न पर चलें। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि हाल ही में निम्न में से किस देश द्वारा अंक आधारित नई वीजा प्रणाली की शुरुआत की गई? A UK, B USA, C France या डी कनाडा।
चलिए देखिए, अंक आधारित वीजा प्रणाली की शुरुआत जो है यूके द्वारा 19 फरवरी 2020 को की गई और इसकी शुरुआत की यूके के गृह, यूके की गृह सचिव प्रीति पटेल जी ने, ठीक है। और इसका उद्देश्य था कि जो सबसे प्रतिभाशाली और अच्छे व्यक्ति हैं वही उस देश में जा पाए हैं, उनको वीज़ा मिले यूके का, और साथ ही साथ सस्ते और कम कुशल श्रमिकों की संख्या को कम भी किया जा सके, ठीक है। इस वीज़ा प्रणाली के लागू होने की तिथि 1 जनवरी 2021 रखी गई है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। यहाँ बताइए, किस देश के अनुसंधानकर्ताओं ने एक उल्का पिंड से पृथ्वी पर सर्वाधिक प्राचीन पदार्थ की खोज की? ए संयुक्त राज्य अमेरिका, बी स्विट्जरलैंड, सी ए एवं बी दोनों, या डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, ए और बी दोनों, ठीक है, यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका और स्विट्जरलैंड के, स्विट्जरलैंड के वैज्ञानिक अनुसंधानकर्ताओं या रिसर्चर्स ने मिल करके एक उल्कापिंड, अब एक उल्कापिंड राज क्यों रखना, देखिए उस उल्कापिंड का नाम है मर्चिसोन। यह उल्कापिंड जो है ना वर्ष उन्नीस सौ उनहत्तर में दक्षिण पूर्वी ऑस्ट्रेलिया के विक्टोरिया प्रांत में गिरा था और इसी का अध्ययन करते हुए इन अनुसंधानकर्ताओं ने पृथ्वी पर सर्वाधिक प्राचीन पदार्थ की खोज की है, ठीक है। अनुमान लगाया गया कि यह उल्का, इस उल्कापिंड की उम्र जो है वह लगभग 4.6 से 4.9 बिलियन वर्ष, या फिर कुछ के द्वारा यह अनुमान बताया गया कि लगभग 5.6 बिलियन वर्ष या कुछ सात दशमलव या कुछ जो है सात दशमलव सात दशमलव का या कुछ जो है वह सात बिलियन वर्ष प्राचीन है, ठीक है। इस उल्कापिंड पर जो पदार्थ है ना उनमें, ठीक है, उन पदार्थों की उम्र जो है वह कुछ पदार्थों की उम्र जो है वह 4.6 से 4.9 बिलियन वर्ष पूर्व की है और उल्कापिंड के कुछ पदार्थों की उम्र जो है वह 5.6 बिलियन वर्ष पूर्व है और कुछ पदार्थों की उम्र जो है वह 7 बिलियन वर्ष प्राचीन तक है, ठीक है। यही खोज हुई थी संयुक्त राज्य अमेरिका और स्विट्जरलैंड के वैज्ञानिकों द्वारा। इसकी एज जो है नियान टेक्नोलॉजी के, नियान से आधा, नियान पे बेस्ड थी, यानी कि नियान 21 के द्वारा जो है इनकी आयु को ज्ञात किया गया था एन ई ट्वेंटी वन के द्वारा, ठीक है, अमेरिका और संयुक्त स्विट्जरलैंड के अनुसंधानकर्ताओं के द्वारा। चलिए आगे देख लेते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि फरवरी 2020 में Asian business and social forum 2020 का आयोजन कहाँ किया गया? A Bangkok, B Phnom Penh, C Vientiane, Vientiane या डी बीजिंग। चल देखिए, तेरहवां Asia business and social forum 2020 जो है बैंकॉक में आयोजित किया गया 7 फरवरी 2020 को, ठीक है। इसका आयोजन जो है एशिया वन मैगजीन और यूआरएस मीडिया के द्वारा मेल किया गया, ठीक है। बैंकॉक थाईलैंड में 7 फरवरी 2020 को तेरहवां Asia business and social forum का आयोजन किया गया था, ठीक है। इसी के साथ साथ जो है देखिए चौथा Asia's greatest brand and leader सम्मेलन 2019-20 का आयोजन किया गया 7 फरवरी 2020 को ही बैंकॉक में। वहीं India Thailand today tomorrow together सम्मेलन का भी आयोजन किया गया 6 फरवरी 2020 को बैंकॉक में ही, ठीक है। बैंकॉक कहाँ? थाईलैंड में, ठीक है। अगला देखिए, यहाँ पूछा जा रहा है कि फरवरी 2020 में किस विश्व के किस देश ने उच्च न्यायालय द्वारा धार्मिक भावना को आहत करने और व्यक्तिगत स्वतंत्रता का उल्लंघन करने वाले दो पुस्तकों पर प्रतिबंध लगा दिया? A Bharat, B Myanmar, C Pakistan या डी बांग्लादेश। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी बांग्लादेश। देखिए बांग्लादेश की उच्च न्यायालय ने दो पुस्तकों पर प्रतिबंध लगाया, उन पुस्तकों का नाम ध्यान रखिएगा। एक का नाम है दिया आरफिन और दूसरी का नाम है नानीर बानी। इन पर प्रतिबंध लगाने का कारण बताया गया बांग्लादेशी उच्च न्यायालय के द्वारा कि यह पुस्तकें जो है वह धार्मिक भावनाओं को आहत कर रही हैं और साथ ही साथ व्यक्तिगत स्वतंत्रता का उल्लंघन भी करती हैं। ठीक है, इस पुस्तक को लिखा गया डीआरसी अराक के द्वारा और यह प्रतिबंध लगाया गया 26 जनवरी 2020 को। ठीक है, दिया आरफिन और नानीर बानी लिखा था डीआरसी अराग ने, प्रतिबंध लगाया बांग्लादेश की उच्च न्यायालय ने। ठीक है, चलिए अगला देखिए। यहाँ पूछा जा रहा है कि वह प्रथम अश्वेत जिसे जून 2020 में अमेरिकी सीनेट ने वायुसेना के चीफ ऑफ स्टाफ पद पर नियुक्त को मंजूरी प्रदान की। A Robert O'Neill, B Mike Bryan, C Charles Brown junior या फिर डी जॉर्ज फ्लॉयड जूनियर। चलिए बस इतना याद रखिए कि अमेरिका का पहला अश्वेत वायुसेना चीफ स्टाफ बनेंगे चार्ल्स ब्राउन जूनियर। ठीक है, कब इनकी नियुक्ति की गई, किसने इनको नियुक्त किया, यह मत जानिए, कोई मतलब नहीं बनता है। ठीक है, यहाँ बताइए चार्ल्स ब्राउन जूनियर का नाम याद रखिएगा बस आप लोग। ठीक, यहाँ देखिए, यहाँ पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से किस वैश्विक संगठन ने अपने नवीनतम मानचित्र में भारतीय संघ राज्य क्षेत्र लद्दाख के अक्साई चीन को चीन का हिस्सा बताया? ए ए विश्व स्वास्थ्य संगठन, बी संयुक्त राष्ट्र संघ, सी एफ ए ओ या फिर डी इंटरनेशनल हाइड्रोग्राफिक ऑर्गेनाइजेशन। चलिए सही आंसर है इसका डब्ल्यू एच ओ, जाहिर सी बात है चीन का फेवरेट। ठीक, तो डब्ल्यू एच ओ द्वारा जो है लद्दाख को, लद्दाख के अक्साई चीन को चीन का क्षेत्र बता दिया गया अपने नवीनतम मानचित्र में। और साथ ही साथ जो है इनके द्वारा जो है पी ओ के को भारत और पाकिस्तान के मध्य विवादित क्षेत्र बता दिया गया। ठीक है, और जम्मू कश्मीर और शेष भारत को अलग-अलग रंग कोड के आधार पर प्रदर्शित भी किया गया डब्ल्यू एच ओ की मानचित्र में। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। देखिए यह तो आपको पता ही है कि 31 अक्टूबर 2019 को दोनों राज्य क्षेत्रों, दोनों का जो है संघ राज्य क्षेत्रों के रूप में पुनर्गठन किया गया, जम्मू कश्मीर और लद्दाख का। यहाँ बताइए निम्नलिखित में से किस इस्लामिक देश ने अपना पहला सैन्य जासूसी उपग्रह नूर सफलतापूर्वक प्रक्षेपित किया? A Saudi Arab, B Indonesia, C Iran या फिर डी कतर।
चलिए सही आंसर है इसका option number C Iran. Iran के द्वारा जो है अपना पहला सैन्य जासूसी उपग्रह नूर का प्रक्षेपण किया गया अप्रैल 2020 में, ठीक है। यह जो है पृथ्वी के 425 किलोमीटर ऊपरी कक्षा में स्थापित किया गया है ईरान के द्वारा। यहाँ देख लीजिए, नूर एक सैन्य जासूसी उपग्रह जिसको ईरान ने अप्रैल 2020 में लॉन्च किया, यह पृथ्वी की सतह से 425 किलोमीटर ऊपर कक्षा में सफलतापूर्वक स्थापित किया गया है। ठीक, आगे बताइए, यहाँ पूछा जा रहा है कि अप्रैल 2020 में किस खाड़ी देश ने नाबालिगों द्वारा किए गए अपराध के लिए मृत्युदंड को समाप्त कर दिया? ए संयुक्त अरब अमीरात, बी कतर, सी कुवैत या डी सऊदी अरब। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी सऊदी अरब, ठीक है। सऊदी अरब ने जो है नाबालिगों द्वारा किए गए अपराध के लिए मृत्युदंड को समाप्त तो किया ही किया, साथ में ही 10 वर्ष से अधिक कारावास की सजा न देने का भी प्रावधान किया। इसके अलावा इसके पहले जो है सऊदी अरब ने जो है कोड़े मारने की सज़ा को भी समाप्त कर दिया था, ठीक है। यहाँ देखिए सऊदी अरब ने यह प्रावधान किया गया, प्रावधान किया गया, नाबालिगों के मृत्युदंड पर रोक लगाई गई और साथ ही साथ किसी भी नाबालिग अपराधी को फांसी की सज़ा नहीं दी जाएगी यह कहा। और एक अन्य बात कि नाबालिग अपराधी को 10 वर्ष से अधिक जेल की सज़ा भी नहीं दी जाएगी, ठीक है। कोड़े मारने की सज़ा भी समाप्त कर दी गई। आगे बताइए, यहाँ पूछा जा रहा है कि जनवरी 2020 में आईएलओ यानी कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन या फिर अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन द्वारा जारी विश्व, विश्व रोजगार और सामाजिक आउटलुक रुझान 2020, ठीक है, world employment and social outlook trends 2020 के अनुसार वर्ष 2020 में वैश्विक बेरोजगारी में लगभग कितनी वृद्धि का अनुमान लगाया गया है? ए 1.5 मिलियन, बी 2 मिलियन, सी 2.5 मिलियन या डी 3.5 मिलियन। चलिए जल्दी कीजिए। सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी 2.5 मिलियन बेरोजगार, बेरोजगारी में वृद्धि होने का अनुमान जो है आईएलओ की विश्व रोजगार और सामाजिक आउटलुक रुझान 2020 की रिपोर्ट में लगाया गया ऐसा अनुमान है, ठीक है। देखिए इस रिपोर्ट को जो है 20 जनवरी 2020 को आईएलओ ने जारी किया और इसमें बताया कि वैश्विक बेरोजगारी जो है यह 2020 में 2.5 मिलियन हो जाएगी, ठीक है, 2.5 मिलियन। वहीं मौजूदा समय में जो विश्व में बेरोजगारों की संख्या है यह 1.88 मिलियन की है और पर्याप्त भुगतान पर जो व्यक्ति कार्य नहीं कर रहे हैं उनमें 165 मिलियन लो, लोग ऐसे हैं जिनके पास पर्या-, जिनके पास जो है पर्याप्त भुगतान वाले कार्य नहीं है और साथ ही साथ 120 मिलियन लोगों के पास या तो श्रम बाजार की पहुंच ही नहीं है या उन्होंने सक्रियता से काम की तलाश को करना छोड़ दिया है, ठीक है।
अब देखो आगे, यहाँ पूछा जा रहा है कि कुल मिलाकर विश्व में बेरोजगारी से प्रभावित लोगों की संख्या 470 मिलियन से अधिक है और वैश्विक स्तर पर आय समा, आय असमानता जो है पहले की तुलना में विकासशील देशों में अधिक हो गई है। और वहीं वर्तमान में जो कार्यशील गरीबी है, कार्यशील गरीबी क्या होती है, तो जिनकी क्रय शक्ति में प्रतिदिन तीन दशमलव बीस रुपये अमेरिकी डॉलर से कम की आय होती है, ठीक है, जिनकी क्रय शक्ति में प्रतिदिन तीन दशमलव बीस अमेरिकी डॉलर से कम की आय प्राप्त की जाती है जिनके के द्वारा जो है उनको जो है कार्यशील गरीब कहा जाता है, ठीक है। तो कार्यशील गरीबी से प्रभावित श्रमिकों की संख्या वर्तमान में छः दशमलव तीस मिलियन से भी अधिक हो गई है। वहीं पंद्रह से चौबीस वर्ष की आयु के युवा जो रोजगार, शिक्षा या प्रशिक्षण से वंचित हैं, वह उनकी संख्या दो सौ सड़सठ मिलियन हो गई है, ठीक है। यह सभी जो है विश्व रोजगार और सामाजिक आउटलुक रुझान 2020 की रिपोर्ट में बताया गया है, जो कि आईएलओ के द्वारा जारी की गई है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, आईएलओ की रिपोर्ट कई जगहों पर आपको नहीं मिलती, कुछ एक रिपोर्ट ही होती हैं इसके द्वारा जारी की जाती हैं जो, तो उनके बारे में ध्यान रखिएगा। थोड़े थोड़े इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं तो एक बार ध्यान देंगे याद हो जाएगा भाई, क्यों परेशान है इतना। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि इस रिपोर्ट में चेतावनी क्या दी गई, तो इस रिपोर्ट में बताया गया कि व्यापार प्रतिबंधों और संरक्षणवाद को तेज करने से प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार पर प्रभाव पड़ेगा। और इस रिपोर्ट का वार्षिक विश्लेषण प्रमुख है, यह हम इंपॉर्टेंट फैक्ट नहीं है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, कोई मतलब नहीं है उसका। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि 3 फरवरी 2020 को संयुक्त अरब अमीरात ने कितने ट्रिलियन क्यूबिक फीट की प्राकृतिक गैस भंडार की खोज, खोज की घोषणा की? ए 50, बी 80, सी 100 या डी 110। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी अस्सी मिली अस्सी ट्रिलियन क्यूबिक फीट की क्यूबिक, क्यूबिक फीट प्राकृतिक गैस भंडार के खोज की घोषणा 3 फरवरी 2020 को संयुक्त अरब अमीरात या यूएई के द्वारा की गई। यह गैस फील्ड जो है, यह खोजा गया, यह प्राकृतिक गैस भंडार जो है खोजा गया जेबल अली गैस फील्ड में, ठीक है। और किसके द्वारा, तो Abu Dhabi national oil company और दुबई सप्लाई अथॉरिटी के द्वारा, ठीक। कुछ और इम्पोर्टेंट नहीं है। इसका खोज का उद्देश्य है गैस उत्पादन में आत्मनिर्भरता प्राप्त करना दुबई यूएई का, ठीक है। चलिए यहाँ बताइए, यहाँ पूछा जा रहा है कि जनवरी 2020 में ब्रिटेन के मीडिया संस्थान द इकोनॉमिस्ट ग्रुप की इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट, ठीक है, ई आई यू, कई बार आप ई आई यू या फिर इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट का नाम जान सुनते रहते हैं, तो यहीं से ध्यान लीजिए, यह जो है ब्रिटेन की एक मीडिया संस्थान इकोनॉमिस्ट ग्रुप का एक यूनिट है, ठीक है। चलिए बताइए, तो इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा जारी लोकतंत्र सूचकांक 2019 में भारत किस स्थान पर रहा? ए अड़तालीसवें, बी इक्यावनवें, सी छप्पनवें या फिर डी अड़सठवें।
चलिए, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, भारत बहुत ही शुभ स्थान पर इक्यावनवें स्थान पर रहा। ठीक है, लोकतंत्र सूचकांक 2019 में। ठीक है, यह सूचकांक जारी किया जाता है ई आई यू के द्वारा और यह जो है बारहवां सूचकांक था। ठीक है, बारहवां लोकतंत्र सूचकांक 2019 में भारत का स्थान रहा इक्यावनवां। इसको 22 जनवरी 2020 को ब्रिटेन के मीडिया संस्थान द इकोनॉमिस्ट ग्रुप की इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट के द्वारा जारी किया गया, जिसमें कुल एक सौ पैंसठ स्वतंत्र देश और दो टेरिटरीज या फिर क्षेत्र शामिल थे। ठीक है, यह सूचकांक जो है यह पाँच श्रेणियों में दिया जाता है या पाँच श्रेणियों पर आधारित होता है, जिनमें चुनाव प्रक्रिया एवं बहुलवाद, नागरिकों की स्वतंत्रता, सरकार के कामकाज, राजनीतिक भागीदारी और राजनीतिक संस्कृति शामिल रहते हैं। भारत को इस वर्ष जो है छः दशमलव नब्बे नंबर प्राप्त हुआ या स्कोर किया, भारत के द्वारा स्कोर प्राप्त किया गया छः दशमलव नौ का और भारत का स्थान रहा इक्यावनवां। पिछले वर्ष यानी कि वर्ष 2018 के लोकतंत्र सूचकांक में भारत का स्थान था इकतालीसवां। वहीं 2019 के लोकतंत्र सूचकांक में पहले स्थान पर रहा नॉर्वे, दूसरे पर आइसलैंड, तीसरे पर स्वीडन और चौथे पर न्यूजीलैंड। पड़ोसी देशों के बारे में बात करें तो भारत के पड़ोसी पड़ोस में स्थित श्रीलंका का स्थान रहा उनहत्तरवां, बांग्लादेश अस्सीवें स्थान पर और पाकिस्तान एक सौ आठवें तथा चीन एक सौ तिरपनवें स्थान पर रहा। अगर सब बात करें सबसे अंतिम देश की, एक सौ सड़सठवें देश की जिसको लोकतंत्र सूचकांक 2019 में स्थान प्राप्त हुआ, तो वह हुआ स्थान प्राप्त उत्तर कोरिया को। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि फरवरी 2020 में किस देश ने टिड्डियों के हमले के प्रभाव के कारण राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा की है? A Somalia, B Pakistan, C Ethiopia या डी केन्या। चलिए, पाकिस्तान भाई इससे जो है संभाल नहीं पाए टिड्डियों के हमले को और इन्होंने टिड्डियों के हमले पर ही आपातकाल की घोषणा कर ली। ठीक है, फरवरी 2020 में इनके द्वारा इस आपातकाल की घोषणा की गई और आधार बताया गया टिड्डियों के हमले का। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न पे चलें। देखिए, टिड्डियाँ जो हैं एक उष्णकटिबंधीय प्रकार के कीट हैं। यह उड़ने में अविश्वसनीय इनके पास क्षमता होती है और कुछ ही समय में ये जो है हजारों हेक्टेयर की फसलों को भी नष्ट कर देते हैं। कुछ विशेष इनके बारे में जानते रहिए। पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में बड़े पैमाने पर फसलों को नष्ट कर दिया गया था टिड्डियों के हमले द्वारा। इसी कारण से आपातकाल की घोषणा करनी पड़ी थी। और पाकिस्तान के प्रभावित क्षेत्रों की बात करें तो दक्षिणी पंजाब, खैबर और सिंध क्षेत्र सर्वाधिक प्रभावित रहे टिड्डियों के हमले से। ठीक है, या इस आपातकाल की घोषणा फरवरी 2020 में की गई। अन्य देशों की बात करें तो सोमालिया, इथियोपिया भी टिड्डियों के हमले से प्रभावित हुए। हम लोग भी प्रभावित हुए थे पर उतना ज़्यादा नहीं। ठीक है, यहाँ पूछा जा रहा है कि जनवरी 2020 में World Breast Feeding Trends Initiative WBTI द्वारा किए गए सर्वेक्षण के अनुसार विश्व स्तन रुझान पहल 2020 में कौन सा देश पहले स्थान पर है? A Sri Lanka, B Cuba, C Bangladesh या डी भूटान। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए श्रीलंका। ठीक है, देखिए डब्ल्यू बी टी I के द्वारा जो है यह सर्वेक्षण किया जाता है विश्व स्तन रुझान पहल। ठीक है, जिसको जो है चार आधारों पर, जिसमें जो है देशों को जो है चार रंगों के आधार पर या चार कलर कोड प्रदान किया जाता है। उनको कलर कोड हैं रेड, येलो, ब्लू और ग्रीन, जिसमें भारत जो है वह येलो वाले में शामिल था। ठीक है, पीले रंग के कोड को के साथ भारत जो है अठहत्तरवें स्थान पर रहा। श्रीलंका जो है ग्रीन कोड के साथ पहले स्थान पर रहा। ठीक है, इसको 100 में से इक्यानवे नंबर मिला श्रीलंका को। कुल देश कितने शामिल थे? तो कुल देश थे सत्तानवे। यह सर्वेक्षण जो है 2020, जनवरी 2020 में जारी किया गया था या किया गया था और इसको किया था world breast feeding trends initiative के द्वारा, यानी कि डब्ल्यू बी टी I के द्वारा इसको जारी किया गया था। ठीक है, अंतिम स्थान पर लाल रंग कोड के साथ लीबिया रहा था विश्व स्तन रुझान पहल में। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखिए। यहाँ पूछा जा रहा है कि वर्ष 2020 के लिए जी सेवेंटी सेवन समूह का अध्यक्ष किस देश को चुना गया है? ए फिलिस्तीन, बी मिस्र, सी दक्षिण अफ्रीका या फिर डी गुआना। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर डी गुआना को जो है जी सेवेंटी सेवन समूह का अध्यक्ष चुना गया है वर्ष 2020 के लिए। इसके पहले यानी कि 2019 के लिए जी सेवेंटी सेवन का अध्यक्ष था फिलिस्तीन। और बात करें भारत की, या फिर ये बात करें कि क्या गुआना पहली बार इस समूह का अध्यक्ष बना है, तो नहीं, गुआना जो है इससे पहले वर्ष 1999 में भी इस समूह का अध्यक्ष था। और जी सेवेंटी सेवन जो है एक संयुक्त रा-, संयुक्त राष्ट्र के देशों का एक विका-, संयुक्त राष्ट्र में संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देशों का एक संयुक्त राष्ट्र के सदस्य देशों में विकासशील देशों का एक संगठन है जी सेवेंटी सेवन। कभी-कभी ना शब्दों के चयन में थोड़ा सा हेर फेर होता है, तो इन्हें आप एडजस्ट किया करिए। ठीक है, देखिए जी सेवेंटी सेवन की स्थापना जो है ना 15 जून 1964 को जिनेवा में 77 देशों के द्वारा मिलकर के संयुक्त रूप से की गई थी और वर्तमान में जी सेवेंटी सेवन बढ़ करके जी वन थर्टी फाइव हो गया, यानी कि 135 देश इसमें शामिल हो गए हैं। जी सेवेंटी सेवन में शामिल होने वाला एक सौ पैंतीसवां सदस्य देश रहा जिम्बाब्वे। और बात करें भारत की, तो भारत भी जी सेवेंटी सेवन का सदस्य है और यह जो है दो बार यानी कि 1970 और 71 और उन्नीस सौ उन्यासी अस्सी में अध्यक्ष रह चुका है जी सेवेंटी सेवन का। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को देख लेते हैं। तो अगला प्रश्न पूछा जा रहा है कि हाल ही में सुर्खियों में रहा ताल ज्वालामुखी फिलीपींस के किस द्वीप पर स्थित है? A Cebu, B Samar, C Palawan या फिर डी लुजान। आता हूँ एक मिनट में।
चलिए, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, लुजान प्रांत में है। ठीक है, फिलीपींस के लुजान द्वीप में है ताल ज्वालामुखी। ठीक है, आइए इसके बारे में जान लेते हैं कुछ चीज़ें। तो देखिए, हाल ही में यानी कि इसमें जो है लावा निकलते देखा गया था और ताल ज्वालामुखी ना यह विश्व के सबसे छोटे ज्वालामुखियों में से एक है। ठीक है, यह 13 जनवरी 2020 को सक्रिय हो गया था। यह जो है फिलीपींस की राजधानी मनीला से लगभग 70 किलोमीटर दूर लुजान द्वीप पर स्थित है। ठीक है, और इससे निकलते लावा का विस्तार लगभग 10 से 15 किलोमीटर तक था। यह स्टेटमेंट आप मत ध्यान रखिए। 13 जनवरी 2020 से यह लावा जो है, यह ज्वालामुखी जो है वह पुनः सक्रिय सक्रिय हो गया, जो कि फिलीपींस के ज्वालामुखी फिलीपींस के लुजान द्वीप पर अवस्थित है। इसके पहले जो है इसमें आखिरी विस्फोट वर्ष 1977 में हुआ था और फिलीपींस के मेयान ज्वालामुखी के बाद दूसरा सबसे सक्रिय ज्वालामुखी बन गया है ताल ज्वालामुखी। चलिए अगला प्रश्न देखिए। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि जनवरी 2020 में कैटरीना सकेला रोपोउला किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति निर्वाचित हुई हैं? ए यूनान, बी पुर्तगाल, सी स्विट्जरलैंड या फिर डी ट्यूनीसिया। कई बार और कई टेस्ट सीरीजों में इनके बारे में हमने देखा है, तो आप आसानी से इनका जवाब दे देंगे। <clears throat> चलिए, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए यूनान या ग्रीस। ठीक है, यूनान या ग्रीस की जो है पहली महिला राष्ट्रपति बनी है कैटरीना सकेला रो पोला रो रोपो उलेऊ। ठीक है, रोपो उलेऊ, कैटरीना सकेला रोपो उलेऊ जो है वह यूनान या ग्रीस की पहली महिला राष्ट्रपति बनी जनवरी 2020 में। और कुछ जानने के बारे में आवश्यकता नहीं है इनके बारे में कि पद कब ग्रहण किया मार्च 2020 में, निर्वाचन कब हुआ 2022 जनवरी 2020, यह सब मत जानिए इनके बारे में, और आवश्यक नहीं। बस यह जानिए कि यह जो है यूनान या ग्रीस की जो है पहली निर्वाचित राष्ट्रपति चुनी गई है। ठीक है, अगला बताइए, यहाँ पूछा जा रहा है कि फरवरी 2020 में कौन सा देश राष्ट्रमंडल या कॉमनवेल्थ में पुनः शामिल हुआ? ए पाकिस्तान, बी मालदीव, सी जमैका या डी तुवालू। चलिए, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी मालदीव जो है यह राष्ट्रमंडल में फिर से शामिल हो गया फरवरी 2020 में। इसके पहले जो है मालदीव जो है 2016 में राष्ट्रमंडल से अलग हो गया था, लेकिन बाद में इसके द्वारा जो है दिसंबर 2018 में फिर से रिक्वेस्ट किया गया या अनुरोध किया गया कि इसको जो है राष्ट्रमंडल या कॉमनवेल्थ में फिर से शामिल कर दिया जाए। और इसी के साथ मालदीव जो है वह 1 फरवरी 2020 को कॉमनवेल्थ में शामिल होने वाला चौवनवां देश बन गया। ठीक है, <clears throat> पहली बार मालदीव जो है वह कॉमनवेल्थ में या राष्ट्रमंडल में वर्ष 1982 में शामिल हुआ था। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि किस देश ने सबसे शक्तिशाली ओजोन क्षयकारी रसायनों में से एक हाइड्रोक्लोरोफ्लोरोकार्बन एच सी एफ सी एक सौ इकतालीस बी को पूरी तरह से समाप्त करने में सफलता प्राप्त की है? A USA, B Bharat, C रूस या डी ऑस्ट्रेलिया।
चलिए, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, भारत। सोचा था आप लोगों ने ना, लेकिन भारत ने जो है एच सी एफ सी एक सौ इकतालीस बी पर पूरी तरीके से पूरी तरीके से समाप्त करने या रोक लगाने में सफलता प्राप्त कर ली है। देखिए एच सी एफ सी एक सौ एक सौ इकतालीस बी एस जो है इसका प्रयोग जो है फोम कम, फोम निर्माण कंपनियों में किया जाता था, ठीक है। इस रसायन का उपयोग जो है फोम निर्माण करने वाली कंपनियों में किया जाता था। हाल ही में जो है ना ओजोन डिप्लेटिंग, डिप्लेटिंग सब्सटेंसेस विनियमन और नियंत्रण संशोधन नियम 2019 के तहत इसको प्रतिबंधित कर दिया गया पूरी तरीके से भारत में। 1 जनवरी 2020 से इस अधिनियम या इस नियम को लागू किया गया है, ठीक है। चलिए चलिए अगले प्रश्न पर देखिए, एच सी एफ सी एक सौ इकतालीस बी एस जो है यह क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स के बाद सबसे शक्तिशाली ओजोन क्षयकारी रसायन है सी एफ सी के बाद। यहाँ बताइए, ईरान ने अपनी लघु दूरी तक मार करने वाली किस मिसाइल का खुलासा किया? A Rad 500, B Ikara, C Shaheen या डी अल फहद। चलिए सही आंसर है इसका option number A Rad 500, ठीक है। यह एक लघु दूरी तक मार करने वाली बैलिस्टिक मिसाइल है जिसका खुलासा हाल ही में जो है ईरान के रिवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स के द्वारा किया गया, ठीक है। Iranian revolution guard corps, corps guard corps या I R G S के द्वारा किया गया, ठीक है। क्रॉप्स तो फसल हो जाएगी ना। यह जो है एक बैलिस्टिक मिसाइल है जिसका नाम है राड 500 और इसकी मारक क्षमता 500 की तरह 500 किलोमीटर है, ठीक है। इसका खुलासा किया गया फरवरी 2020 में। इसके साथ साथ देखिए राड 500 में जो है नई पीढ़ी की जो है मिश्र धातु से बने एक जोहर इंजन का प्रयोग किया गया, ठीक है, जोहेर इंजन का प्रयोग किया गया। वहीं इसके अलावा उपग्रहों को अंतरिक्ष में स्थापित करने के लिए मिश्र पदार्थ से निर्मित सलमान इंजन का भी अनावरण किया गया है, ठीक है। सलमान इंजन उपग्रहों को अंतरिक्ष में स्थापित करने के लिए और मिसाइलों में प्रयुक्त होने के लिए राड 500 की मिसाइल में प्रयुक्त होने वाले इंजन का नाम जोहेर इंजन है, ठीक है। दोनों नाम ध्यान रखिएगा आप लोग। यहाँ बताइए, हाल ही में विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन कहाँ पर संपन्न हुआ? वर्ल्ड फ्यूचर एनर्जी समिट 2020 का आयोजन या कहाँ संपन्न हुआ? A Paris, B Abu Dhabi, C Singapore या फिर डी दुबई। चलिए देखिए अबू धाबी में 13 से 16 जनवरी के मध्य जो है विश्व ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2020 का आयोजन हुआ, जिसकी थीम रही rethinking global consumption production and investment, ठीक है। ऐसे याद रखिए रीथिंकिंग ग्लोबल, ठीक, उसके बाद कंजम्पशन प्रोडक्शन एंड इन्वेस्टमेंट, यानी कि वैश्विक उपभोग, उत्पादन और निवेश पर पुनर्विचार, ठीक है। स्तंभ मुख्य रूप से ऊर्जा, सौर, जल, अपशिष्ट और स्मार्ट सड़कें, यह नहीं पूछा जाएगा आपसे, यहाँ ध्यान रखिए। देखिए 170 देशों के 33,500 प्रतिभागियों और 800 विशेषज्ञ इस फोरम यानी कि विश्व भविष्य ऊर्जा शिखर सम्मेलन 2020 में शामिल हुए थे, ठीक है। 33,500 लिख के आ गया तो आप वहीं पे गलत दे देंगे कि यह कथन गलत है, लेकिन नहीं, वह कथन सही होगा, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा जरा यहाँ पर गलती ना होने पाए जहाँ पढ़ा है आपने या जिसे पढ़ा है उन सब चीज़ों में। अगला बताइए, यहाँ पूछा जा रहा है कि संयुक्त राज्य अमेरिका ने किस देश को मुद्रा हेरफेर यानी कि मैनी मैनिपुलेटर सूची से बाहर कर दिया है? A Turkey, B Pakistan, C चीन या डी रूस। चलिए देखिए, संयुक्त राज्य अमेरिका के द्वारा जो है चीन को मुद्रा हेरफेर या मैनिपुलेटर की सूची से बाहर कर दिया गया। ऐसा 13 जनवरी 2020 को बीजिंग और वाशिंगटन के वार्ताकर्ताओं के मध्य हुई व्यापार समझौते के तहत किया गया, ठीक है। पहले व्यापार समझौते के तहत किया गया, ठीक है। व्यापार समझौते के पहले चरण पर हस्ताक्षर करने से दो दिन पहले ही, ठीक है, अमेरिका के ट्रेजरी विभाग द्वारा चीन की मुद्रा, चीन को मुद्रा हेरफेर सूची से हटा दिया गया, ठीक है। बाकी ऐसा कुछ नहीं, इसका कारण चीन ने पारदर्शिता और जवाबदेही को बढ़ावा देते हुए प्रतिस्पर्धात्मक अवमूल्यन से बचने के लिए मानक प्रतिबद्धताएं बता बनाई हैं। देखिए, चीन को मुद्रा हेरफेर या मैनिपुलेटर की श्रेणी में शामिल किया गया था, सूची में शामिल किया गया था अगस्त 2019 में अमेरिका के द्वारा। वर्तमान स्थिति क्या है? वर्तमान में चीनी मुद्रा को जो जर्मनी और जापान जैसे अन्य देशों ने चीन की मुद्रा को निगरानी सूची में रखा हुआ है, ठीक है। मुद्रा प्रथाओं के लिए चीन को निगरानी सूची में रखा है जर्मनी, जापान जैसे अन्य देशों के अन्य देशों ने, ठीक। यहाँ पर बताइए, एक सेकंड इन्हें हटा दूँ। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि किस देश द्वारा अंटार्कटिका में कोमान कोमानदांते फेराज नामक एक नया अनुसंधान बेस पुनर्निर्माण या अनुसंधान एक नए अनुसंधान या फिर अनुसंधान बेस का पुनर्निर्माण या नया अनुसंधान बेस स्थापित किया जाएगा, ठीक है। ऑप्शन है A Peru, B Brazil, C Colombia या डी उरुग्वे। नाम है उसका कोमानदाते फेराज, कोमानदांते फेराज, ठीक है। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, ब्राज़ील के द्वारा जो है कोमानदांते फेराज नामक एक अनुसंधान या रिसर्च बेस का पुनर्निर्माण किया जा रहा है दरअसल। लेकिन प्रश्न में हेरफेर करते हुए आपसे नया भी पूछा जा सकता है, ठीक है। तो जानते रहिए दोनों, नया या पुनर्निर्माण जिस अनुसंधान या रिसर्च बेस का किया जा रहा है जिसका नाम कोमानदांते फेराज है, अंटार्कटिका में इसको बनाया जा रहा है ब्राज़ील के द्वारा, ठीक है। चलिए इसके बारे में आप चीज़ों को देख लेते हैं। तो देखिए पुनर्निर्माण की राशि कितनी होगी मत जानिए, ठीक है। इस स्टेशन में या रिसर्च बेस पे सत्रह प्रयोगशालाएं और चौंसठ लोगों के लिए आवास बनाया जा रहा है, ठीक है। इसका कुल क्षेत्रफल जो है अड़तालीस हज़ार पाँच सौ वर्ग फीट का होगा और यह ब्राज़ील द्वारा किंग जॉर्ज द्वीप पर, ठीक है, अंटार्कटिका के किंग जॉर्ज द्वीप पर बनाया जा रहा है, ठीक है। इसके पहले यानी कि जो मूल कोमानदाते फेराज इस रिसर्च बेस था उसमें आठ वर्ष पहले यानी कि 2012 में ईंधन रिसाव के कारण आग लग गया था और वह बेस जो है नष्ट हो गया था। कोमानदाते फेराज जो है अंटार्कटिका में अंटार्कटिका स्टेशन की स्थापना जो है वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में किया गया था, ठीक है। कोमानदाते फेराज के जो है वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में स्थापित किया गया था और इसका उपयोग जो है सूक्ष्मजीव, ग्लेशियरों और जलवायु का अध्ययन करने हेतु ब्राज़ील के द्वारा किया जाता है, ठीक है। चलें अगले प्रश्न पर।
चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। तो यहाँ पूछा जा रहा है, काफ़ी लंबा प्रश्न है, आंसर छोटा सा है। पूछ रहे हैं कि संयुक्त राष्ट्र बाल, संयुक्त राष्ट्र बाल कोष यानी कि यूनिसेफ द्वारा जारी levels and trends in child mortality, levels and trends in child mortality report 2019 कौन जारी करता है? यूनिसेफ जारी करता है। ध्यान रखिएगा, levels and trends in child mortality report UNICEF के द्वारा जारी किया जाता है। ठीक है, तो बताना है इसमें कि इस level and trends in child mortality report 2019 के अनुसार वर्ष 2018 में पूरे विश्व में पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चों की कुल मौतों में से आधी मौतें पाँच देशों में हुई। विकल्प में कौन सा देश इन पाँच देशों में शामिल नहीं है? A Bharat, B Pakistan, C Ethiopia या डी बुरुंडी। चलिए सही ऑप्शन है इसका ऑप्शन नंबर डी बुरुंडी जो है वह इन पाँच देशों में शामिल नहीं है। आइए इस रिपोर्ट के बारे में थोड़ा सा अच्छे से जान लेते हैं। देखिए, level and trends in child mortality report 2000, levels and trends in child mortality report को जो है यूनिसेफ यानी कि संयुक्त राष्ट्र बाल कोष के द्वारा जारी किया जाता है और इसको तैयार किया जाता है संयुक्त राष्ट्र inter agency for child mortality estimation के द्वारा। ठीक है, इस वर्ष यह जो है 2019 की रिपोर्ट में बताया गया कि वर्ष 2018 में वैश्विक रुझानों के विपरीत भारत में पाँच वर्ष से कम आयु के लड़कियों की मृत्यु दर लड़कों की तुलना में अधिक थी, यानी कि जिन बच्चों की उम्र पाँच वर्ष से कम है उसमें लड़कियों की मौत ज़्यादा हो रही है, लड़कों की मौत कम हो रही है। ठीक है, लड़कियों की मृत्यु ज़्यादा हो रही है, ऐसा जो है इसमें बताया गया levels and trends in child mortality report 2019 में। 2018 के लिए यह बताया गया। वैश्विक रुझानों के विपरीत कहने का मतलब है कि वैश्विक रुझान कैसा था कि वहाँ पर लड़कों की मृत्यु लड़कियों की अपेक्षा ज़्यादा हो रही है। ठीक है, चलिए यहाँ देखिए अगला क्या बताया गया रिपोर्ट में, अगला तथ्य को तो देखिए वर्ष 2018 में जो है विश्व में, विश्व में पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चों की कुल मौतों में पाँच, विश्व में जो है पाँच वर्ष से आयु के बच्चों की कुल मौतों में आधी मौतें जो हैं यह सिर्फ पाँच देशों में हुई। पाँच देश कौन-कौन से हैं? Bharat, Nigeria, Pakistan, Republic of Congo या कांगो लोकतांत्रिक गणराज्य और पांचवा रहा इथियोपिया। ठीक है, इन पाँच देशों में पाँच वर्ष से कम आयु के मौत विश्व में हुई पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चों की मौत में आधी मौतें हुई हैं। ठीक है, वहीं एक तिहाई मौतें सिर्फ और सिर्फ भारत और नाइजीरिया में ही हुई हैं। ठीक है, पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चों की कुल मौतों में से एक तिहाई मौतें जो हैं वह सिर्फ और सिर्फ भारत और नाइजीरिया में हुई, जिसमें भारत में जो है लड़कियों की मृत्यु ज़्यादा हुई है, लड़कों की मृत्यु कम हुई है। यहाँ देखिए वैश्विक स्तर पर 2018 में बच्चों और किशोरों की कुल मौतों में से मौतें जीवन के प्रथम पाँच वर्षों के दौरान, यानी कि प्रथम पाँच वर्षों के दौरान जीरो से पाँच वर्ष तक की आयु में जो पचासी प्रतिशत मृत्यु हुई है कुल मौतों की। ठीक है, बच्चों और किशोरों की जितनी भी मौतें हुई हैं उनमें जो है पाँच वर्ष से कम आयु के दौरान पचासी प्रतिशत मौतें हुई हैं और इनकी गिनती जो है लगभग पाँच दशमलव तीन मिलियन है।
वर्तमान परिदृश्य में यह भी बताया गया कि अगर 2019 से 30 तक 5 से 14 वर्ष आयु वर्ग और 5 वर्ष से कम आयु के बच्चों की वर्तमान परिदृश्य के अनुसार, यानी जो ट्रेंड चला आ रहा है इसी के हिसाब से अगर ऐसे ही मृत्यु होती रही तो 2019 से 30 के मध्य 5 से 14 वर्ष आयु वर्ग के लगभग 10 मिलियन बच्चे और 5 वर्ष से कम आयु के बावन मिलियन बच्चों की मृत्यु हो जाएगी। जिसमें इस इसी रिपोर्ट में अन्य बातें कही गई, जैसे कि भारत में 1000 बच्चों पर नवजात शिशुओं की मृत्यु दर 23 रही और भारत के उच्चतम नवजात मृत्यु दर वाले राज्य रहे मध्य प्रदेश, उड़ीसा और उत्तर प्रदेश। ठीक है, तो थोड़ा ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट बात कर लेते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि जनवरी 2020 में भारत और किस देश के तटरक्षक बलों के बीच चेन्नई तट पर बंगाल की खाड़ी में संयुक्त अभ्यास सहयोग काइजिन का पंद्रहवां संस्करण आयोजित हुआ। चलिए, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी। देखिए, सहयोग काइजिन जो है भारत और जापान के तटरक्षक बलों के मध्य किया जाने वाला एक संयुक्त संयुक्त अभ्यास है और इस वर्ष पंद्रह इसका पंद्रहवां संस्करण आयोजित किया गया 16 जनवरी 2020 को चेन्नई तट पर बंगाल की खाड़ी में। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। यहाँ पर पंद्रहवां संस्करण लिखा है, यहाँ पर उन्नीसवां संस्करण लिखा है। ठीक है, तो एक बार आप लोग रीचेक कर लीजिएगा, नहीं तो मैं अगले लेक्चर में ज़रूर इसको बताऊंगा, ध्यान दूंगा इस पर। यहाँ पर उन्नीसवां संस्करण लिखा है, यहाँ पर पंद्रहवां संस्करण लिखा है। ठीक है, अगले लेक्चर में ज़रूर आपको इसको कंफर्म कर दूंगा, या फिर इसी लेक्चर में कमेंट बॉक्स में इसके बारे में आपको आंसर मिल जाएगा। ठीक है, इसी लेक्चर में कमेंट बॉक्स में इसका आंसर सटीक बता दिया जाएगा, आपको निश्चिंत रहिए। ठीक है, चलिए यहाँ बताइए, विश्व आंसर तो आपको पता है, संस्करण कौन था यह बताया जाएगा। ठीक है, चलिए यहाँ देखिए, विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा जारी वैश्विक चुनौतियों में कितने अति आवश्यक वैश्विक स्वास्थ्य चुनौतियों की पहचान की गई? ए छः स्वास्थ्य चुनौतियाँ, बी दस स्वास्थ्य चुनौतियाँ, सी तेरह स्वास्थ्य चुनौतियाँ या फिर डी पंद्रह स्वास्थ्य चुनौतियाँ। चलिए सही आंसर है इसका option number C. W H O के द्वारा जो है वैश्विक चुनौतियों के लिए तेरह स्वास्थ्य चुनौतियों की पहचान की गई है और उनमें जो है शामिल है। देखिए तेरह जनवरी 2020 को इन चुनौतियों की पहचान करते हुए सूची को जारी की गई और उनमें शामिल किया गया जलवायु संकट को, संघर्ष और संकटग्रस्त राष्ट्रों के हेल्थ केयर उपलब्ध करवाना, हेल्थ केयर समानता, दवाओं तक पहुंच का विस्तार, संक्रामक रोगों को रोकना, महामारी के लिए तैयारी, खतरनाक उत्पादों से लोगों की सुरक्षा, हमारे स्वास्थ्य की रक्षा करने वाले लोगों में निवेश करना, किशोरों को किशोर को सुरक्षित रखना, जनता का विश्वास अर्जित करना, नई तकनीकों का उपयोग करना, हमारी रक्षा करने वाली दवाओं की सुरक्षा करना और तेरहवां स्वास्थ्य का ध्यान रखना, जिसमें महत्वपूर्ण या सबसे प्रमुख खतरा या सबसे प्रमुख चुनौती जलवायु संकट और ए एम आर यानी कि एंटी माइक्रोबियल प्रतिरोध को बताया गया। ठीक है, किसने जो है वैश्विक स्वास्थ्य चुनौतियां जारी करी यह जानते रहिए, या डब्ल्यू एच ओ ने जारी की, कब की, तेरह जनवरी 2020 को, और कितनी वैश्विक स्वास्थ्य चुनौतियां हैं यह जानते रहिए, तेरह वैश्विक स्वास्थ्य चुनौतियां हैं और सबसे प्रमुख खतरा जलवायु संकट और एंटी माइक्रोबियल प्रतिरोध का रहा। इतनी चीज़ों को आप दिमाग में रखिए, बाकी कुछ यह तेरह के तेरह आपको न ध्यान रहेंगे न ही उतना महत्वपूर्ण है, मेंस के लिहाज से जरूर इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलिए आंसर राइटिंग में ये सब चीज़ें आपके काम आती हैं। यहाँ बताइए, हाल ही में अमेरिका की पूर्व विदेश मंत्री हिलेरी क्लिंटन को किस विश्वविद्यालय की पहली महिला चांसलर नियुक्त किया गया? ए कोलंबिया विश्वविद्यालय, बी क्वींस विश्वविद्यालय, सी स्टैनफोर्ड विश्वविद्यालय या डी कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी क्वींस विश्वविद्यालय, ठीक है। कहाँ पर है क्वींस विश्वविद्यालय? यह है यूनाइटेड किंगडम में, ठीक है। यूके की क्वींस विश्वविद्यालय का पहला महिला चांसलर नियुक्त किया गया पूर्व अमेरिकी विदेश मंत्री हिलेरी क्लिंटन को अगले पाँच वर्षों के लिए, ठीक है। क्वींस विश्वविद्यालय की स्थापना कब हुई थी? 1845 में ब्रिटेन के बेलफास्ट में। इतना मत जानते रहिए। चलिए यहाँ बताइए, मार्च 2020 में होने वाले अंतर्राष्ट्रीय नौसैनिक अभ्यास मिलन का आयोजन कहाँ प्रस्तावित है? ए बीजिंग चीन, B Visakhapatnam Bharat, C Kuala Lumpur Malaysia या डी जकार्ता इंडोनेशिया। चलिए अंतर्राष्ट्रीय नौसैनिक अभ्यास मिलन 2020 का आयोजन जो है यह विशाखापट्टनम भारत में आयोजित होने वाला था, लेकिन इसको जो है कोरोना वायरस के कारण स्थगित कर दिया गया। इसका आयोजन जो है 18 से 28 मार्च 2020 के मध्य synergy across the seas theme के साथ विशाखापट्टनम आंध्र प्रदेश में होने वाला था, ठीक है। और यह ग्यारहवां संस्करण था अंतर्राष्ट्रीय नौसैनिक अभ्यास मिलन 2020 का, ठीक है, मिलन का, ठीक है, 2020 में तो ग्यारहवां संस्करण होना था, ठीक है। इसको, इसका आयोजन जो है पूर्वी नौसेना कमान द्वारा किया जाना था, ठीक है। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। इसमें देखिए लगभग 40 देशों की नौसेनाएं भाग लेने वाली थी। वहीं विदेशी नौसेनाओं के बीच इसका उद्देश्य क्या रहता है? तो विदेशी नौसेनाओं के बीच पेशेवर संपर्क को बढ़ाना और समुद्री क्षेत्र में सर्वोत्तम प्रथाओं का उपयोग करना, यही इसका उद्देश्य रहता है, ठीक है। आइए अगला प्रश्न देख लेते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि हाल ही में यूरेशिया द्वारा टॉप रिस्क 2020 नामक रिपोर्ट जारी की गई, जिसमें वर्ष 2020 के शीर्ष 10 भू राजनीतिक संकटों संकटों का वर्णन किया गया। इसमें भारत की भू राजनीतिक संकट का स्थान है ए पांचवां, बी नौवां, सी सातवां या डी आठवां। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए। भारत की भू राजनीतिक, भारत को भू राजनीतिक संकट में जो है पांचवां स्थान प्राप्त हुआ है। इस सूची को यूरेशिया ग्रुप द्वारा जारी किया गया, नाम था इसका टॉप, टॉप रिस्क 2020 और इसमें बताया गया कि जो विश्व के जो है 2020 में जो भू राजनीतिक संकट होने वाले हैं वह किन किन कारणों से होने वाले हैं, ऐसे जानते रहिए, ठीक है। तो देखिए 6 जनवरी 2020 को इस रिपोर्ट को पहली बार जारी किया गया था यूरेशिया ग्रुप के द्वारा, लेकिन बाद में इसको जो है 19 मार्च 2020 को फिर से अपडेट किया गया, ठीक है। इसमें भू राजनीतिक संकटों में स्थान के बारे में जानिए तो पहले पर संयुक्त राज्य अमेरिका के चुनाव हैं, दूसरे पर संयुक्त राज्य अमेरिका एवं चीन में प्रौद्योगिकी अलगाव, तीसरे पर संयुक्त राज्य अमेरिका एवं चीन व्यापार प्रतिबंध निर्यात नियंत्रण एवं बहिष्कार रहा, चौथे पर एमएनसीज यानी कि बहुराष्ट्रीय निगम, जलवायु परिवर्तन, गरीबी न्यूनीकरण और व्यापार एवं निवेश रहे, पांचवें पर मोदी 2.0 सांप्रदायिक एवं धार्मिक अस्थिरता और विदेशी नीति एवं आर्थिक विफलता के कारण रहे और दसवें यानी कि सबसे अंतिम स्थान पर रहा टर्की। ठीक है, चले अगले पर। चलिए यहीं से बता दीजिए, 6 जनवरी 2020 को किस देश ने वर्ष 2015 में हुए संयुक्त समग्र कार्य योजना समझौता JCPO, ठीक है, से अलग होने का अलग से अलग होने की घोषणा की? A Iran, B Iraq, C America या फिर डी ब्रिटेन। JCPO यानी कि joint comprehensive plan of action, संयुक्त समग्र कार्य योजना समझौता। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, ईरान द्वारा जो है इससे अलग होने की घोषणा कर दी गई। इसको जो है ना ईरान परमाणु समझौता भी कहा जाता है। ठीक है, जानते ही हैं अब आप लोग आसानी से समझ गए होंगे किस कारण ऐसा ईरान ने किया। तो देखिए यूएसए जो है इस समझौते से अलग हो जाता है दो आठ मई 2018 को। ठीक है, उसके बाद यूएसए ने जो है ईरानी कुर्द फोर्स के कमांडर कासिम सुलेमानी की संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राष्ट्र की जो है हत्या कर दी बगदाद ईरान में, ईरान कह रहा हूँ इराक में। और JCPO समझौता जो है यह मार्च 2000 वर्ष 2015 में हुआ था ईरान और संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्यों के मध्य। ठीक है, बाद में यूएसए इस समझौते से अलग होता है, इस समझौते का अन्य नाम, ठीक है, यह सब चीज़ें आपको पता है। 6 जनवरी 2020 को JCPOA द्वारा जो है ईरान भी अलग होने की घोषणा कर चुका है JCPOA से। ठीक है, यहाँ बताइए हाल ही में किस देश ने लेजर आधारित वायु रक्षा प्रणाली का अनावरण किया? ए इजराइल, बी रूस, सी चीन या डी यूएसए। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, इजराइल द्वारा जो है लेजर आधारित वायु रक्षा प्रणाली का अनावरण किया गया। इसके द्वारा जो है इसका अनावरण जो है इजराइल ने 8 जनवरी 2020 को किया था और इसके द्वारा जो है इजराइल मोर्टार फायर ड्रोन, मध्यम श्रेणी के रॉकेट, टैंक रोधी मिसाइल और लंबी दूरी की मिसाइल जैसे वायवीय खतरों से निपटने में सक्षम हो गया है, या फिर यह जो है लेजर आधारित वायु रक्षा प्रणाली इनको पहचानेगी और नष्ट कर देगी। ठीक है, इसका विकास और इसका निर्माण जो है सरकारी इजराइल की सरकारी company Rafael advance defence system और एलीट सिस्टम के द्वारा किया गया है। ठीक है, चलिए अगला देख लेते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि हाल ही में जारी वर्ल्ड इकोनॉमिक लीग टेबल 2020 रिपोर्ट के अनुसार भारत किस वर्ष तक जर्मनी को पीछे छोड़कर विश्व की चौथी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। रिपोर्ट का नाम ध्यान रखिए, वर्ल्ड इकोनॉमिक लीग टेबल 2020। ए 2026, बी 2025, सी 2024 या डी 2023। भारत जर्मनी को पछाड़ करके विश्व का चौथा अर्थव्यवस्था कब बनेगा?
चलिए, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए, 2026 तक जो है भारत जर्मनी को पीछे छोड़ करके विश्व की चौथी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। वर्ल्ड इकोनॉमिक लीग टेबल 2020 रिपोर्ट के अनुसार इस रिपोर्ट को 26 जनवरी 2019 को यूनाइटेड किंगडम बेस्ड एक centre for economic and business research के द्वारा जारी किया गया, ठीक है। और इस रिपोर्ट से संबंधित अगर अन्य प्रमुख तथ्यों के बारे में बात करें तो देखिए, वर्ष 2019 में फ्रांस और यूनाइटेड किंगडम को छोड़ करके भारत विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया। वर्ष 2026 में जर्मनी को पछाड़कर भारत चौथी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। 2034 में जापान को पछाड़ करके भारत तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। वहीं 2026 में भारतीय अर्थव्यवस्था का आकार पाँच ट्रिलियन डॉलर का हो जाएगा। वहीं चीन जो है वर्ष 2033 में अमेरिका को पीछे छोड़ करके विश्व की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन जाएगा। तो अमेरिका जो है वर्तमान में विश्व जीडीपी का चौबीस दशमलव आठ प्रतिशत हिस्सा अपने पास रख, अपने पास रखता है और यह विश्व की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। यहाँ बताइए, <clears throat> यहाँ पूछा जा रहा है कि भारत और ओमान के बीच बारहवां द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास नसीम अल बहर का आयोजन कहाँ किया गया? A Goa, B Visakhapatnam, C Chennai या डी पश्चिम बंगाल। चलिए, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी, विशाखापट्टनम में जो है नसीम अल बहर का, नसीम अल बहर के बारहवें द्विपक्षीय नौसैनिक अभ्यास किया गया, ठीक है। नसीम अल बहर जो है यह भारत और ओमान के बीच किया जाने वाला एक नौसैनिक अभ्यास है, ठीक। और इसका आयोजन किया गया गोवा के मुर्मू, मुर्मू गांव तट पर, जिसमें भारत के आईएनएस व्यास और आईएनएस सुभद्रा द्वारा भाग लिया गया। और नसीम अल बहर का अर्थ होता है समुद्री हवा, ठीक है। देखिए, नसीम अल बहर नौसैनिक अभ्यास की शुरुआत उन्नीस सौ तिरानवे में की गई थी, इस वर्ष इसका बारहवां संस्करण था। चलिए अगला देख लेते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि भारत को संयुक्त राज्य अमेरिका से कच्चे, भारत की संयुक्त राज्य अमेरिका से कच्चे तेल के आयात को दो गुना करने की योजना है। अमेरिका से कच्चे तेल की खरीद द्वारा खरीद भारत <coughs> भारत द्वारा निम्न में से किस वर्ष शुरू की गई? ए वर्ष 2015-16, बी वर्ष 2016-17, सी वर्ष 2017-18 या डी वर्ष 2018-19। चल, सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी 2017-18, ठीक है। भारत ने 2017-18 से अमेरिका से तेल खरीदना शुरू किया था, तेल का आयात करना शुरू किया था, जो कि वर्तमान में 6 मिलियन टन प्रतिवर्ष से अधिक है, ठीक है। लेकिन भारत द्वारा जो है इसे दोगुना करने का लक्ष्य रखा गया, दोगुना यानी कि 12 मिलियन टन प्रतिवर्ष करने का लक्ष्य रखा गया है, या फिर ऐसी भारत योजना बना रहा है, ठीक है, लक्ष्य नहीं रखा, ऐसी भारत द्वारा योजना बना रही, बनाई जा रही। अगर बात करें भारत के शीर्ष आयातकों के बारे में, भारत द्वारा शीर्ष, भारत के तीन शीर्ष तेल आपूर्तिकर्ता देशों के बारे में, तो इराक के द्वारा जो है भारत को सर्वाधिक तेल प्रदान किया जाता है छियालीस दशमलव छः मिलियन टन का। उसके बाद दूसरे नंबर पर सऊदी अरब का स्थान आता है चालीस दशमलव तीन मिलियन टन के साथ। तीसरे नंबर पर संयुक्त अरब अमीरात आता है सत्रह दशमलव पाँच मिलियन टन के साथ। ठीक है, देखिए भारत रूस और अफ्रीका, अफ्रीकी तेल उत्पादक देशों के साथ दीर्घकालिक तेल आपूर्ति अनुबंध करने हेतु इच्छुक भी है, जिससे हम अपनी ऊर्जा को लेकर के निश्चिंत हो जाएं। यहाँ बताइए, जनवरी 2020 में निम्न में से किस हवाई अड्डे को कार्बन उत्सर्जन कम करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मान्यता नहीं प्राप्त हुई? ए नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कोलकाता, बी बीजू पटनायक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भुवनेश्वर, सी लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा वाराणसी, या फिर डी गुरु रामदास जी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अमृतसर। चलिए सही आंसर है इसका option number D Guru Ramdas ji अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अमृतसर को जो है कार्बन उत्सर्जन कम करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त नहीं हुई। ठीक है, और अंतर्राष्ट्रीय मान्यता प्राप्त करने वाले एयरपोर्ट के नाम रहे नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कोलकाता, बीजू पटनायक अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा भुवनेश्वर, लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा वाराणसी और त्रिवेंद्रम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा त्रिवेंद्रम। ठीक है, देखिए मानक क्यों नहीं मिला, क्योंकि इनके द्वारा जो है कार्बन उत्सर्जन कम करने हेतु इस लेवल वन और लेवल टू में ये शामिल नहीं हो पाए गुरु रामदास जी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अमृतसर। ठीक है, इसकी घोषणा किसके द्वारा की जाती है, तो इसकी घोषणा जो है एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल यानी कि एसीआई के द्वारा की जाती है। 2018 में इन चार हवाई अड्डों का नाम इसमें शामिल किया गया, जिनके बारे में आपको बताया गया। चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। निश्चिंत रहिए, बहुत जल्द ही ये लेक्चर समाप्त हो रहा है, दो तीन प्रश्न और बचे हुए हैं बस। इसके बाद जो हम बात करेंगे आपसे कुछ देर बाद ही आर्थिकी के बारे में या फिर आर्थिकी के करंट अफेयर्स के बारे में, तो तैयार रहिएगा आप लोग, जल्दी से जल्दी लेक्चर को कंप्लीट करिएगा। चलिए, तो यहाँ पूछा जा रहा है कि सत्रहवां बायो एशिया 2020 सम्मेलन भारत के किस शहर में आयोजित किया गया? A Mumbai, B Kolkata, C Hyderabad या डी गोवा। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर सी, सत्रहवां बायो एशिया सम्मेलन 2020 जो है यह भारत के हैदराबाद शहर तेलंगाना में आयोजित किया गया। ठीक है, कब कहाँ और कहाँ पर, तो Hyderabad international convention centre Telangana में। ठीक है, 17 से 19 फरवरी के मध्य सत्रहवां बायो एशिया सम्मेलन 2020 आयोजित किया गया, जिसको जो है तेलंगाना सरकार और federation of Asian biotech association यानी कि फाबा के द्वारा मिलकर के संयुक्त रूप से आयोजित किया गया, जिसकी थीम रही कल के लिए आज, टुडे फॉर टुमारो। और इसमें यानी कि सत्रहवें बायो एशिया सम्मेलन में साझेदार देश या पार्टनरशिप राष्ट्र रहा स्विट्जरलैंड। ठीक है, थीम टुडे फॉर टुमारो।
नेक्स्ट बात कर लेते हैं। यहाँ पूछा जा रहा है कि सत्रहवां भारत ईयू यानी कि इंडिया ईयू शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? A London, B Paris, C Brussels या डी जिनेवा। चलिए देखिए, सत्रहवां भारतीय इंडिया ईयू शिखर सम्मेलन जो है यह ब्रुसेल्स में आयोजित किया जाएगा और इसकी थीम रहेगी या फिर यह केंद्रीय रहे, केंद्रित विषय इसमें जो है मुख्य रूप से चर्चा किया जाएगा द्विपक्षीय व्यापार एवं निवेश समझौते पर, यूरोपोल पर, आतंकवाद निरोध पर, यूरेनियम पर, जलवायु परिवर्तन आदि के बीच जो है मुख्य रूप से बात की जाएगी इस सम्मेलन में, ठीक है। यह जो है बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स में आयोजित किया जाएगा इंडिया ईयू शिखर सम्मेलन सत्रहवां संस्करण, ठीक है, 2020 में। देखिए बीटीआई के बारे में जानते रहिए तो बीटीआई क्या है, तो यह भारत और यूरोपीय संघ के बीच वर्ष 2007 में शुरू हुआ एक मुक्त व्यापार समझौता या फिर फ्री ट्रेड एग्रीमेंट है बीटीआईए, ठीक है। <clears throat> बीआईटीए रहता तो बिटिया करके याद कर लेते हैं कि नहीं, चलिए कोई बात नहीं, बतिया करके याद कर लीजिए, ठीक है। यहाँ बताइए, यहाँ पूछा जा रहा है कि जनवरी 2020 में संयुक्त अरब अमीरात यानी कि यूएई ने सभी राष्ट्रीयताओं के लिए कितने वर्षीय बहुप्रवेश वीजा योजना की घोषणा की है? ए दो वर्ष, बी पाँच वर्ष, सी दस वर्ष या डी पंद्रह वर्ष। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर बी पाँच वर्ष, यानी एक बार आपको यूएई का वीज़ा मिल जाएगा तो आप जो है अगले पाँच वर्षों तक आपको वहाँ के लिए वहाँ का वीज़ा प्राप्त करने के लिए ज़रूरत नहीं है अप्लाई करने की, ठीक है। ऐसा जो है यूएई ने 6 जनवरी 2020 की एक घोषणा द्वारा कर दिया और उद्देश्य था उसका कि अपना यू यूएई को वैश्विक पर्यटन का केंद्र बनाना, ठीक है। आप अगर एक बार वहाँ जाते हैं तो आप वहाँ अधिकतम छः माह तक रह सकते हैं और पहले जो है आप अधिकतम तीस या नब्बे दिनों की अवधि के लिए ही एकल या बहुप्रवेश वीज़ा प्राप्त कर सकते थे, लेकिन वर्तमान में अब आप इसे पाँच वर्ष तक के लिए प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। और ऐसा नहीं एक बार गए तो पाँच साल बाद ही लौटे, एक बार गए तो अधिकतम छः माह ही रुक सकते हैं, ठीक है। छः महीने में तो हम लोग कोई ना कोई जुगाड़ खोज ही लेंगे, है कि नहीं। चलिए अगला बताइए। यहाँ पूछा जा रहा है कि हाल ही में किस देश की संसद ने एक विधेयक पारित कर संयुक्त राज्य अमेरिका के सैन्य बलों और रक्षा मुख्यालय पेंटागन को आतंकवादी घोषित किया? A Iran, B Iraq, C Syria या डी लीबिया। चलिए सही आंसर है इसका ऑप्शन नंबर ए ईरान, ठीक है। ईरानी संसद द्वारा जो है एक विधेयक पारित करके अमेरिका की सैन्य अमेरिका के सैन्य बलों और अमेरिका के रक्षा मुख्यालय पेंटागन को आतंकवादी संगठन घोषित करते हुए कहा गया कि वह अब कभी की इन बलों को किसी भी प्रकार की सैन्य आसूचना, वित्तीय या तकनीकी सहायता नहीं देगा, ठीक है। या फिर इनको कोई सहायता देता है तो वह आतंकवादी कार्रवाई मानी जाएगी, ठीक है। ऐसा जो है भाई कासिम सुलेमानी की अमेरिकी ड्रोन द्वारा हमले में मौत के कारण किया गया, ठीक है।
चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। देखिए हमें जो ईरान की जो फोर्स है ना, इस्लामिक रिवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स, इसको भी जो है पिछले वर्ष ट्रंप प्रशासन ने एक विदेशी आतंकवादी संगठन के रूप में नामित कर दिया या फिर घोषणा कर दी थी। ठीक है, दोनों देश एक दूसरे की सेनाओं को ही आतंकवादी घोषित करने पे तुले हुए हैं। खैर चलिए हम बात कर लेते हैं अपने आज के लेक्चर, फिलहाल इस लेक्चर के अंतिम प्रश्न की। तो यहाँ पूछा जा रहा है कि नवंबर 2019 में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यानी कि यूएनईपी यूनेप द्वारा उत्सर्जन गैप रिपोर्ट 2019 यानी कि इमिशन गैप रिपोर्ट 2019 प्रकाशित की गई। इस रिपोर्ट के अनुसार पिछले एक दशक में वैश्विक ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में कित-, प्रतिवर्ष कितनी वृद्धि हुई है? ए सात दशमलव छः प्रतिशत, बी एक दशमलव तीन चार प्रतिशत, सी दो दशमलव पाँच प्रतिशत या डी एक दशमलव पाँच प्रतिशत। चलिए देखिए, इमिशन गैप रिपोर्ट 2019 में बताया गया, जो कि यूएनईपी के द्वारा जारी किया जाता है। इसमें बताया गया कि जो जीएचजी यानी ग्रीन हाउस गैस है, इनके उत्सर्जन में जो है प्रतिवर्ष एक दशमलव पाँच प्रतिशत की वृद्धि हो रही है, यानी कि सही आंसर ऑप्शन नंबर डी है। थोड़ा सा इस रिपोर्ट के बारे में जान लीजिए, इंपॉर्टेंट है। यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा जारी किया जाता है या यूएनईपी के द्वारा जारी किया जाता है। नाम है इसका उत्सर्जन गैप रिपोर्ट दो हज़ार दो यू एस, ये उत्सर्जन गैप रिपोर्ट, और इस बार इसके 2019वें संस्करण का प्रकाशन किया गया है। तो इसमें बताई गई प्रमुख बातें हैं कि जैसे देखिए, ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में अगर प्रतिवर्ष, ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में वर्ष 2020 से 30 के दौरान प्रतिवर्ष जो है सात दशमलव छः प्रतिशत की कटौती करेंगे, तभी जो है पेरिस समझौते के तहत एक दशमलव पाँच डिग्री का जो लक्ष्य निर्धारित किया गया वह प्राप्त किया जा सकता है। नेक्स्ट, <coughs> अगर कटौती नहीं करते तो उसका परिणाम क्या होगा? तो पेरिस समझौते के तहत जो लक्ष्य निर्धारित किया गया है उसको प्राप्त करना मुश्किल हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, विगत एक दशकों में वैश्विक ग्रीन हाउस यानी कि जी एच जीज के उत्सर्जन में डेढ़ प्रतिशत प्रतिवर्ष की वृद्धि दर्ज की गई, जबकि और वहीं 2018 में कुल वैश्विक जी एच जी होगा, यहाँ सी एच जी लिख दिया गया, ठीक है, ग्रीन हाउस गैस रहेगा। वर्ष 2018 में कुल वैश्विक ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में उत्सर्जन जो है वह पचपन दशमलव तीन मिली पचपन दशमलव तीन गीगाटन कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जन के बराबर रहा। देखिए, शताब्दी के अंत तक वैश्विक तापमान में वृद्धि जो वैश्विक तापमान में तीन दशमलव दो डिग्री सेंटीग्रेड वृद्धि होने का अनुमान या उम्मीद जताई जा रही है, और यह तब होगा जब पेरिस समझौते के तहत निर्धारित लक्ष्यों का पालन किया जाएगा। ठीक है, नहीं पालन होगा तो यह कुछ और हो सकता है। ठीक है, देखिए ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन, ग्रीन हाउस गैसों का जो है उत्सर्जन अठहत्तर प्रतिशत जी ट्वेंटी देशों के द्वारा किया जा रहा है। ठीक है, टोटल जितना ग्रीन हाउस गैसों का उत्सर्जन हो रहा है उसमें से अठहत्तर प्रतिशत तो जी ट्वेंटी के देश ही कर रहे हैं। ठीक, देखिए अगर इनमें बात करें तो 2007 के उत्सर्जन के हिसाब से चीन पहले स्थान पर रहा 26.8% के साथ, यूएसए दूसरे स्थान पर रहा 13.1% उत्सर्जन के साथ, यूरोपियन यूनियन तीसरे स्थान पर 9% के साथ रहा और भारत <coughs> ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में चौथे स्थान पर रहा 7% के साथ। वहीं रूस पाँचवें पाँचवें स्थान पर 4.6% के साथ रहा और सबसे अंत में जापान 3% के साथ योगदान कर रहा है फिलहाल ग्रीन हाउस गैसों के उत्सर्जन में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करेंगे अगले लेक्चर में हम आर्थिकी के बारे में। फिलहाल इस लेक्चर में इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion. Channel को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलिएगा। चलिए धन्यवाद।